Rebels and the Raj. इस एक वीडियो में हम इस पूरे चैप्टर की line by line explanation cover कर रहे होंगे और हर चैप्टर एक्सप्लेनेशन की तरह इसमें भी आपको NCERT हाईलाइट्स मिलेंगे, Important Questions मिलेंगे और Notes मिलेंगे, जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको PDF भी मिल जाएगा। हम सीधे इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। पिछले चैप्टर में मैंने आपको 1875 के अपहीवल के बारे में बताया था और मैंने आपको बोला था कि आगे हम 1857 के बारे में भी पढ़ रहे होंगे। तो इस चैप्टर में हम देखेंगे कि 1857 को हुआ क्या। टेंथ मई 1857 की दोपहर में हुई कुछ हलचल। उस हलचल के बारे में पढ़ने के पहले कुछ टर्म्स हम देख लेते हैं, वो समझना इस चैप्टर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सिपॉइज यानी कि वो इंडियन सोल्जर्स जो ब्रिटिशर्स के अंडर में आर्मी में काम कर रहे थे। सिपाही टर्म से ये सिपॉई टर्म आता है। कैंटनमेंट यानी कि वो मिलिट्री कैंप्स वगैरह जहाँ पे ये सिपॉइज वगैरह रहते थे। म्यूटिनी, अब दो टर्म आते हैं इस चैप्टर में, हम बार बार देखेंगे। एक है म्यूटिनी, यानी कि जब ये सिपॉइज जो थे, ये जो मिलिट्री मैन थे, ये अपने अथॉरिटीज के अगेंस्ट, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हो जाते हैं, एक्शंस लेते हैं, सारे रूल्स वगैरह तोड़ रहे होते हैं, तो ये है म्यूटिनी। लेकिन ये जो म्यूटिनी स्टार्ट हुई थी टेंथ मई 1857 को, इसमें ऑर्डिनरी सिटीजन जो कि नॉर्मल सिटीजन थे, जो पेजेंट्स वगैरह थे, उन लोगों ने भी सिपॉइज को ज्वाइन कर लिया। तो ये म्यूटिनी कन्वर्ट हो गई एक रिबेलियन में, या फिर हम बोल सकते हैं एक रिवॉल्ट, रिवोल्ट में। तो वही हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं, हुआ क्या और स्टार्ट कहाँ से हुआ। नेटिव इन्फेंट्री, ऐसे भी टर्म आप बहुत सारे देखोगे। इन्फेंट्री हमने पहले कई चैप्टरों में देख लिया है, यानी कि जो फुट सोल्जर्स होते थे, नेटिव यानी कि हमारे इंडिया के जो फुट सोल्जर्स थे, जो ब्रिटिशर्स के अंडर में ऐसे सिपॉइज काम कर रहे थे, इनकी लाइंस में ये जो म्यूटिनी थी वो स्टार्ट हुई थी। ये एक मिलिट्री कंटिजेंट है, ऐसे ही एक यूनिट है कैवेलरी, यानी कि वो घुड़सवार जो मिलिट्री होती थी वो। तो स्टार्ट कहाँ से हुई? इन्फेंट्री ग्रुप से, लेकिन फिर वो पहुंची कैवेलरी ग्रुप तक और फिर वो पहुंची सिटी में, और सिटी में जब ये म्यूटिनी पहुंची तो वहां पे वो बन गया रिबेलियन, जहां पे ऑर्डिनरी सिटीजन जो कि टाउन्स के और आसपास के विलेजेस थे, उन लोगों ने भी इन सिपॉइज को ज्वाइन कर लिया और ये सारे लोग हो गए ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। यहाँ पे हो क्या रहा था, जो सिपॉइज थे इन्होंने सबसे पहले कैप्चर किया bell of arms. Bell of arms यानी कि वो रूम जहां पे सारे आर्म्स और एम्यूनेशन रखे होते हैं। आर्म्स और एम्यूनेशन मतलब क्या होता है, अंतर क्या होता है इन दोनों में? आर्म्स यानी कि वो सारे वेपन्स वगैरह, गन वगैरह, और एम्यूनेशन यानी कि जितनी भी चीज़ें आप थ्रो करते हो या शूट करते हो, तो इसमें बुलेट्स आ गई या थ्रोएबल्स आ गए। वैसे तो मैं ऐसे ये लिखने को नहीं आएगा आपको कि आर्म्स और एम्यूनेशन में डिस्क्रिप्शन दो, डिफरेंस बताओ, लेकिन अच्छे से नहीं पढ़ते तो मज़ा नहीं आता ना, मज़ा History का इन्हीं सब चीज़ों में है, तो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इन्होंने सबसे पहले वेपन्स कैप्चर किए और उसके बाद जितने भी वाइट पीपल थे, जितने भी यूरोपियंस इनको दिख रहे थे, ब्रिटिशर्स जो थे, इन सबको अटैक करना चालू कर दिया, इनको मारना चालू कर दिया। इन लोगों के जो बंगलोज थे, जो प्रॉपर्टी थी, उनको अटैक किया। गवर्नमेंट की जितनी भी बिल्डिंग्स थी, record office, jail, court, post office, treasury, इन सब पे अटैक किया। इनको लूटने का काम भी इन्होंने पूरा किया। तो डिस्ट्रॉय भी कर रहे थे, लूट भी रहे थे। टेलीग्राफ लाइन, पहले के टाइम पे इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के थ्रू कम्युनिकेशन होता था, तो जो दिल्ली की जो टेलीग्राफ लाइन थी उसको कट कर दिया ताकि इनके बीच में कम्युनिकेशन ना हो पाए। और ये होने के बाद जैसे ही रात बढ़ी, ये सिपॉइज का एक ग्रुप निकला दिल्ली की तरफ। इलेवेंथ में यानी कि अगले दिन ये ग्रुप पहुंचा रेड फोर्ट के सामने एकदम सुबह सुबह। चल रहा था रमजान का मंथ, ये वो मंथ होता है जिसमें जो मुस्लिम्स होते हैं उनका होली मंथ होता है, ये लोग प्रेयर्स और फास्टिंग वगैरह करते हैं। डे लाइट आवर्स में कुछ भी कंज्यूम नहीं करते, तो सुबह सुबह उठ के प्रेयर और फास्ट कर लेते हैं, मतलब एक मील कंज्यूम कर लेते हैं, उसके बाद दिन भर फास्ट रखते हैं। तो यहाँ पे जो मुगल एम्परर थे बहादुर शाह, जिनकी फोटो आप लेफ्ट में देख सकते हैं, इस टाइम पे वैसे बहुत बुढ़े हो चुके थे, एट्टी टू समथिंग ईयर्स के थे। तो इन्होंने अपनी सुबह सुबह मील ली थी और उसके बाद इन्होंने देखा कि कुछ हल्ला हो रहा है यहाँ गेट्स के पास, तो इन्होंने बाहर जाके खिड़कियों से झांका तो उनको देखने को मिला कि बहुत सारे लोग वहाँ पे खड़े हुए और उन्होंने इनको बताया कि हम आए हैं मेरठ से, जो कि यहाँ से कुछ दूरी पर है। मेरठ से यहाँ आए हैं, हमें जितने भी इंग्लिश मैन दिखे वहाँ पे हमने सबको मार डाला और अब हम यहाँ पे आए हैं। क्यों? क्योंकि जो इंग्लिश मैन थे, जो ब्रिटिशर्स थे, वो हमसे बुलेट्स बाइट करवा रहे हैं, जिनको फैट और सॉरी काउस और पिग के फैट से कोट किया गया है। अब क्वेश्चन आता है बुलेट्स को बाइट क्यों करवा रहे थे, पनिशमेंट दे रहे थे, क्या कर रहे थे? नहीं, उस टाइम पे जो एनफील्ड राइफल की कार्ट्रिजेस होती थी जिनको आपको लोड करना पड़ता है, उनको आपको पहले बाइट करके टीयर करना पड़ता है, फिर आप उसको लोड करते हो। अब इनको बोला जा रहा था कि कोट किया गया है काउस और पिग के फैट से, तो हिंदूज और मुस्लिम्स दोनों की फेथ करप्ट हो, हो रही है। क्यों? क्योंकि काउस हम हिंदूज में काफी होली है और पिग को मुस्लिम्स में बोला जाता है कि कंज्यूम नहीं करना चाहिए। तो दोनों की ही फेथ करप्ट हो रही है और दोनों ही अब एक साथ ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हो चुके हैं। इस टाइम तक एक और ग्रुप्स पहुंचा सिपॉइज का दिल्ली में और यहाँ पे जो ऑर्डिनरी सिटीजन थे उन्होंने भी इन लोगों को ज्वाइन कर दिया और इन लोग ज्वाइन होकर क्या करने लगे, यूरोपियंस पे अटैक करने लगे। उन लोगों के जितने भी घर वगैरह थे उनको अटैक किया जा रहा था, इन लोगों को मारा जा रहा था। दिल्ली के जो रिच पीपल थे, जो रिच एलिट्स थे, उन पर भी अटैक किया गया, उनको भी लूटा गया। तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पे मारा जा रहा था। अब बेसिकली जो दिल्ली था वो इन सिपॉइज के, इन रेबेलियस सिटीजन्स के हाथों में आ चुका था और ब्रिटिशर्स के हाथों से निकल रहा था। कुछ सिपॉइज इस टाइम पे पहुंच गए रेड फोर्ट, जो कि बाहर खड़े थे, वो अब अंदर घुसने लगे। और इस टाइम पे क्या होता था ना कि इन मुगल्स के बहुत एटिकेट्स होते थे कि आपको यहाँ पे कोर्ट में ऐसे करना है, ऐसे एंट्री लेनी है, कहीं पे भी घुस नहीं सकते, हल्ला नहीं कर सकते, बहुत कुछ होता था। लेकिन इन्होंने कुछ, इन्होंने कुछ नहीं देखा। इन्होंने बोला कि हम तो घुस रहे हैं, हमें बहादुर शाह ला के दो। बहादुर शाह से इन्होंने बोला कि आप हमें ब्लेसिंग्स दो, इस रिबेलियन को ब्लेसिंग्स दो। अब बहादुर शाह को तो इन्होंने घेर ही लिया था। उन्होंने देखा कि भाई इन लोग कुछ मान तो रहे नहीं एटिकेट वगैरह, ऑप्शन तो हमारे पास है नहीं, तो इनको ब्लेसिंग्स देनी ही पड़ेगी। ब्लेसिंग्स क्यों इतनी ज़रूरी थी? क्योंकि एक लेजिटिमेसी सीक करना चाहते थे रेबेलियंस वाले जितने भी लोग थे। ये चाहते थे कि मुगल एम्परर हमको सपोर्ट कर दे। एक बार मुगल एम्परर की हमें लेजिटिमेसी मिल गई, उनकी ब्लेसिंग्स मिल गई, तो उनके नाम से इस रिवोल्ट को हम आगे बढ़ा सकेंगे, हमारे पास एक लीडर हो जाएगा। तो अगले दो दिन ट्वेल्थ और थर्टींथ मई में हमारे नॉर्दर्न इंडिया में शांति थी, लेकिन जैसे जैसे ये मैसेज फैला कि दिल्ली अब पूरा इन Rebels के हाथों में जा चुका है, बहादुर शाह ने भी इनको ब्लेसिंग दे दी है, तो एक एक करके सारे कंटेनमेंट जो हमारे गैंगेटिक वैली यानी कि हमारे नॉर्दर्न इंडिया के कंटेनमेंट्स थे, हमारे वेस्टर्न दिल्ली के जो पूरे कंटेनमेंट्स थे, ये सब आने लगे, इस म्यूटिनी में ज्वाइन करने लगे। तो मेनली दिल्ली का वेस्टर्न साइड और यूपी वगैरह का साइड है, यहाँ पे हमें बहुत कुछ हंगामा देखने को मिला। अब हम इस रेबेलियन के पैटर्न को देख लेते हैं। अब जो भी एक्शंस हो रहे थे उनको हम क्रोनोलॉजिकली प्लेस करें, यानी कि टाइम फ्रेम के हिसाब से प्लेस करके देखें तो हमें क्या देखने को मिलता है कि जो म्यूटिनी की न्यूज़ एक विलेज से दूसरी जगह पहुंच रही थी तो सारे सिपाहीज इस एक्शन में आ रहे थे और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट होते जा रहे थे, अपने आर्म्स उठा रहे थे और म्यूटनी ज्वाइन कर रहे थे। और सारे कंटेनमेंट्स में हमें सेम पैटर्न देखने को मिल जाता है। क्या था वो पैटर्न, वो हम देखते हैं। सबसे पहले जो सिपाहीज थे वो एक सिग्नल देते थे, या तो गन फायर करते थे या फिर ब्यूगल एक इंस्ट्रूमेंट होता है वो बजाते थे। और जैसे ही सिग्नल मिलता था सबसे पहले कैप्चर करते थे बेल ऑफ आर्म्स को ताकि वेपन मिले, और ट्रेजरी को लूट लेते थे। इसके बाद जितनी भी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स थी उन पर अटैक किया जाता था, वही सारी buildings, jail, treasury, telegraph office, record room, bungalows, और यहाँ पे जितने भी रिकॉर्ड्स वगैरह होते थे उनको जला दिया जाता था। इसके बाद वाइट्स से जितनी भी बिल्डिंग्स थी, उनकी जितने भी वाइट्स थे, जितनी भी चीज़ें इनसे कनेक्टेड थी, उन सबको अटैक किया जाता था और प्रोक्लेमेशंस भी इशू किए जा रहे थे। प्रोक्लेमेशन यानी कि अनाउंसमेंट्स किए जा रहे थे, इश्तेहार जारी हो रहे थे कि चाहे आप हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, आप सब अब यूनाइट हो और इस फिरंगी राज को हम ख़त्म करेंगे, इस पर हम अटैक करेंगे। जब फिरंगी टर्म हम यूज़ करते हैं तो हम थोड़ा सा डेरोगेटरी सेंस में यहाँ पे यूज़ करें, क्योंकि अब सब लोग फिरंगी राज से, जो ब्रिटिशर्स हैं उनसे गुस्सा थे, तो फिरंगी राज को ख़त्म करने के इश्तेहार आ रहे थे। और ये जो प्रोक्लेमेशंस थे वो हिंदी, उर्दू, पर्शियन सभी लैंग्वेज में किए जा रहे थे। बेसिकली अब सबको यूनाइट किया जा रहा था ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। अब पहले तो सिपाही रैंक से चालू हुआ, तो पहले सिर्फ ब्रिटिशर्स वगैरह को टारगेट किया जा रहा था, लेकिन जब ऑर्डिनरी सिटीजन ज्वाइन कर गए और ये रिवोल्ट बन गया तो जो टारगेट्स थे वो वाइड हो गए। अब हमारे मेजर टाउन्स में जैसे कि लखनऊ, कानपुर, बरेली, यहाँ पे जो रिच एलीट्स हैं, जो मनी लेंडर्स हैं, इन लोगों पे भी अटैक किया जा रहा था। ये ऑर्डिनरी सिटीजन इनको भी टारगेट कर रहे थे। और इनको क्यों अटैक कर रहे थे? क्योंकि जो पेजेंट क्लास है ना, वो इनको एज ऑपरेसर्स देखती थी कि हमको ऑपरेस करते हैं, इनको एज ब्रिटिशर्स का अलाइज देखती थी, ब्रिटिशर्स का पार्टनर देखती थी। तो इन लोगों के भी घर वगैरह को अटैक किया जाने लगा। जब ये म्यूटिनी एक रिबेलियन बन गई तो बहुत सारे लोगों को अटैक किया जा रहा था और अब कोई अथॉरिटी, कोई हायरार्की नहीं बची थी। अब ऐसा नहीं रहा था कि ब्रिटिशर्स ऊपर हैं या फिर रिच एलीट्स ऊपर हैं या मनी लैंडर्स ऊपर हैं, अब तो ये Rebels ही थे जो थे। तो पूरे मई के महीने में, जून के महीने में इन ब्रिटिशर्स के पास इस रेबेल के लिए कोई आंसर नहीं था। इस टाइम पे तो ये जो इंडिविजुअल ब्रिटॉन्स, जब आपको ब्रिटिशर को एक इंडिविजुअल को रिप्रेजेंट करना तो आप ब्रिटॉन टर्म यूज कर सकते हो, ये अपनी खुद की लाइफ बचाने में, अपनी फैमिली की लाइफ बचाने में लगे हुए थे। एक ब्रिटिश ऑफिसर ने लिखा है कि British rule collapsed like a house made of cards. तो बेसिकली जो सिपाहीज थे अब काफ़ी ज़्यादा पावर में आ चुके थे और जब ये रिवॉल्ट बन गया तब तो और ब्रिटिशर की जो पूरी पावर थी वो ऐसे ऐसी कोलैप्स होने लगी थी। इस बॉक्स में पूरा बताया गया कि कैसे ऑर्डिनरी लाइफ भी अफेक्ट हुई थी, सब्जियां वगैरह नहीं मिलती थी, पानी की दिक्कतें आ रही थी। ये जो बॉक्सेस हैं, इनसे जो पर्पल बॉक्सेस हैं, इनसे सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। अगर आप चैप्टर अच्छे से पढ़ रहे हो तो ये क्वेश्चंस भी मोस्टली आपसे बन जाएंगे, क्योंकि इनके बहुत सारे क्वेश्चन तो चैप्टर से ही आते हैं, बाकी आंसर आपको इनमें मिल जाएंगे। तो अगर आपके पास टाइम है, अभी एग्जाम आने को कुछ टाइम बचा हुआ है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा पॉज करके इनको पढ़ते जाओ, बाकी इनको याद वाद करने की ज़रूरत नहीं है। चैप्टर अच्छे से पढ़ो, ये आपसे बन जाएंगे। अब हम चैप्टर में आगे बढ़ते हैं। अभी जो सिमिलैरिटी थी पैटर्न की, ये कैसे आ रही थी? इन लोगों के बीच में प्लानिंग हो रही थी और कोऑर्डिनेशन था। ये जो अलग-अलग मिलिट्री यूनिट्स थे ये एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे थे। यहाँ पे इसी के बारे में बताया गया है, सेवेंथ अवध इरेगुलर कैवलरी। वैसे तो आपको हर एक चीज़ के पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक एग्जांपल से बता देता हूँ कि सेवेंथ क्योंकि नंबरिंग होती थी, अवध अवध की थी, इरेगुलर क्योंकि रेगुलर आर्मी नहीं होगी ये, और कैवलरी क्योंकि ये एक हॉर्समैन की, अ, ग्रुप होगा। तो ऐसे जो अलग-अलग रेजिमेंट्स होते हैं उनका अलग-अलग नाम होता है। तो एक मिलिट्री यूनिट ने क्या बोला कि हमने जो कार्ट्रिजेस हैं इनको एक्सेप्ट करने से मना कर दिया है और हम एक्शन ले रहे हैं। तो इन्होंने फोर्टी एथ नेटिव इन्फेंट्री को मैसेज लिखा, हमने तो एक्शन ले लिए, अब हम आपके ऑर्डर के लिए वेट कर रहे हैं। तो क्या हो रहा है इन लोगों के बीच में, इन सिपॉय ग्रुप्स के बीच में हो रहा है कम्युनिकेशन। ये जो सिपॉइस होते थे, इनके एमिशरीज या फिर इनके मैसेंजर्स होते थे, ये एक स्टेशन से दूसरे मिलिट्री स्टेशन जाते थे, एक कैंप से दूसरे कैंप, और अपने मैसेजेस को कन्वे कर रहे होते थे। तो क्लियरली इन लोगों के बीच में प्लानिंग हो रही थी, ये लोग रेबेलियन के बारे में बात कर रहे होते थे। जो पैटर्न में हमें सिमिलैरिटी देखने को मिली है, अब हमारे सामने कुछ क्वेश्चंस भी रेज करती है कि पहला क्वेश्चन तो यही है कि ये जो प्लान्स हैं ये कहाँ बनते थे, कैसे बनते थे, प्लानर्स कौन होते थे। तो सारे क्वेश्चन का आंसर तो हमें नहीं मिलेगा क्योंकि जो डॉक्यूमेंट्स हमें मिले उनमें सारी चीज़ें हमें अच्छे से नहीं पता चलती, लेकिन कुछ आंसर्स हमें ज़रूर मिलेंगे। हमें एक इंसिडेंट देखने को मिलता है कैप्टन हियरसे का। कैप्टन हियरसे थे मिलिट्री पुलिस, अवध की मिलिट्री पुलिस के कैप्टन। वैसे तो ये ब्रिटिशर थे, म्यूटिनी में तो मार डाला जा रहा था ब्रिटिशर्स को, लेकिन मे बी ये अच्छे होंगे, अपने जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनके साथ अच्छे से रहते होंगे। तो जो मिलिट्री पुलिस, जो इनके सबॉर्डिनेट्स थे इंडियन सिपॉइज, वो इनको बचाना चाहते थे और वो इनको म्यूटिनी के टाइम पे प्रोटेक्शन दे रहे थे। लेकिन एक ग्रुप बचाना चाहता है, दूसरा ग्रुप फोर्टी फर्स्ट नेटिव इन्फेंट्री ने बोला कि आप बचा क्यों रहे हो इनको, या तो इनको आप हमारे हवाले कर दो या तो आप इनको मार डालो, इनको आप प्रोटेक्शन मत प्रोवाइड करो। तो मिलिट्री पुलिस ने बोला देखो ऐसा तो हम नहीं करेंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया, कॉन्फ्लिक्ट्स हो गया। तो इन्होंने डिसीजन लिया कि चलो ठीक है, हम पंचायत में डिसीजन लेंगे कि इनके साथ हमें क्या करना है, वहां पे हम अपना कॉन्फ्लिक्ट सॉल्व करेंगे। चार्ल्स बॉल, जिन्होंने अर्ली अपराइजिंग के बारे में काफ़ी कुछ लिखा, इन्होंने बताया कि ऐसी पंचायत कानपुर में अक्सर रातों में हुई, हो रही होती थी, जिससे हमें समझ में आता है कि ये लोग कलेक्टिवली डिसीजंस ले रहे होते थे। ये जो पंचायत होती थी इनमें अलग-अलग जो रेजिमेंट्स हैं, जो मिलिट्री यूनिट्स हैं, उनके मेंबर्स होते थे जो कि मिल के बैठते थे और अपने लिए डिसीजंस लेते थे।
अब ठीक है ना, इसको हम इमेजिन भी कर सकते हैं कि ऐसे लोग जो कॉमन बैकग्राउंड शेयर करते हैं, जिनकी लाइफस्टाइल सिमिलर है, जिनमें से ज़्यादातर लोग सेम कास्ट के हैं, जिनकी प्रॉब्लम्स भी सेम है, सब ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट आवाज़ उठाना चाहते हैं, तो क्लियरली ये लोग पॉसिबल है कि साथ में बैठा करते होंगे रातों में और बैठ के डिसीजन लिया करते होंगे कि हमें कैसे रिबेलियन करना है, कैसे हमें फ्यूचर में आगे बढ़ना है। तो यही हो रहा होता था पंचायत में, कलेक्टिवली ये लोग डिसीजंस ले रहे होते थे। तो ब्रिटिशर्स से फाइट करने के लिए जो रिवोल्ट था इसमें लीडर्स की इंपॉर्टेंस समझी गई थी। माना जा रहा था कि एक लीडर लोगों को ज्वाइन कराएगा, उसके नाम से रिवॉल्ट किया जा सकेगा, या फिर वो लोग ऑर्गेनाइजेशन देंगे, एक लीडरशिप प्रोवाइड करेंगे। तो बहुत सारे ऐसे भी लोग थे जो ब्रिटिशर्स के पहले से ही अपनी जगह पर लीडर्स थे, तो उनको इस रिवॉल्ट का लीडर बनाया गया। फॉर एग्जाम्पल मेरठ के जो सिपाही थे वो सबसे पहले किसके पास गए थे? ओल्ड मुगल एम्परर बहादुर शाह के पास। वैसे तो वो 82 साल के, लेकिन ये लोग चाहते थे कि उनकी लेजिटिमेसी उनको मिले, इसलिए उन्होंने गया रेड फोर्ट में एकदम कब्जा कर लिया। अब इनिशियली तो वो चाहते नहीं थे कि वो ज्वाइन करें, लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये लोग तो घुस ही गए हैं, इन्होंने कोई ऑप्शन तो हमें दिया ही नहीं है, हमें एकदम घेर के ही रख लिया है, तो उनको पहले तो डरे हुए थे, पहले वो रिजेक्ट कर रहे थे, लेकिन उनको बाद में ज्वाइन करना पड़ा। तो वो बाद में एज नॉमिनल लीडर इस रिबेलियन के बन गए थे। ऐसे सीन कई अलग अलग जगहों पे हुए, हालांकि माइनर स्केल्स पे। फॉर एग्जाम्पल कानपुर में जो नाना साहेब थे, पेशवा बाजीराव टू के सक्सेसर, इनको भी कोई ऑप्शन नहीं दिया गया, इनको भी ज्वाइन करवा लिया गया। झांसी में हमारी जो रानी थी, इनको भी प्रेशराइज किया गया कि आपको एज अ लीडर ज्वाइन करना पड़ेगा। यहाँ लेफ्ट में आप इनकी इमेजेस देख सकते हैं, रानी की और नाना साहेब की। ऐसे ही कुंवर सिंह को, एक ज़मींदार थे अरा बिहार के, कुंवर सिंह को लीडर बना दिया गया। अवध का केस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अवध इस पूरे रिवॉल्ट का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर था। आगे हम इसके बारे में काफ़ी बात कर रहे होंगे। यहाँ पे हुआ क्या था, यहाँ के जो नवाब थे वाजिद अली शाह, इनको ब्रिटिशर्स ने निकाल फेंका था, लेकिन इनको जब निकाला गया तो यहाँ की जनता बहुत ज़्यादा दुखी हो गई थी और ये मेमोरीज इन लोगों के दिमाग में अभी भी थी। तो ये लोग एकदम ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट थे, इसलिए इन्होंने बिरजिस कद्र, जो कि नवाब वाजिद अली शाह के बेटे थे, इनको सपोर्ट किया और ये लोग काफ़ी ज़्यादा ब्रिटिशर्स को अटैक करना चाहते थे, उनसे बदला सा लेना चाहते थे। ऐसे ही बहुत सारी जगहों पे अलग-अलग लीडर्स बने, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जो लीडर्स हैं वो मेंबर ऑफ द कोर्ट हो, राजा हो, रानी हो, नवाब हो, तालुकदार हो या ज़मींदार हो। कई बार तो हमें ये भी देखने को मिलता है कि ऑर्डिनरी मैन और वेमेन भी लीडर्स बन रहे थे, इवन रिलीजियस मैन भी लीडर्स बन रहे थे। फॉर एग्जाम्पल मेरठ का एक एग्जाम्पल है, एक फ़कीर थे जिनको एलिफेंट के ऊपर राइड करते हुए देखा गया था, इनके पास बार बार सिपाहीज विजिट कर रहे थे। लखनऊ का एग्जाम्पल है, यहाँ पे बहुत सारे जब अवध का एनेक्सेशन हुआ, जब वहाँ के वाजिद अली शाह को निकाल दिया गया, उसके बाद यहाँ के बहुत सारे रिलीजियस लीडर्स और सेल्फ स्टाइल्ड प्रॉफिट्स अब ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट आवाज़ उठा रहे थे, एज लीडर्स बन रहे थे, लोगों को ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट कर रहे थे।
दो चीज़ें सुन लो, लखनऊ दिया हुआ है ऊपर, अवध दिया हुआ है, क्यों? क्योंकि अवध की कैपिटल थी लखनऊ। और एक और चीज़, सेल्फ स्टाइल प्रॉफिट्स मतलब ये वो लोग थे जो खुद से खुद को प्रॉफिट का टाइटल दे रहे थे, खुद से बोल रहे थे कि हमको डिवाइन मैसेजेस आते हैं या फिर हम काफ़ी होली फिगर है, खुद से जो टाइटल ले लेते थे वो लोग। तो ये लोग भी अब ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हो गए थे। इसके अलावा भी हमें लोकल लीडर्स देखने को मिल जाते हैं। ये लोकल लीडर्स पेजेंट, जमींदार, ट्राइबल क्लासेस से आ रहे थे। फॉर एग्जाम्पल शामल, जिन्होंने बरूत परगना के जो विलेजर्स थे उत्तर प्रदेश के, इन लोगों को मोबिलाइज किया। मोबिलाइज करना यानी कि ऑर्गेनाइज किया ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट कि हमें ऐसे ऐसे एक्शन लेने हैं। फिर गोनू एक ट्राइबल कल्टीवेटर थे, सिंहभूम छोटा नागपुर के, उन वहाँ पे इन्होंने जो कोल ट्राइब्स थे उनकी लीडरशिप एक्सेप्ट कर ली थी। छोटा नागपुर यानी कि हमारे इंडिया का ईस्टर्न साइड, झारखंड बिहार साइड, ये वाला साइड। तो ये लोकल लीडर्स भी इमर्ज हो रहे थे। अब हम बात करते हैं कि ये जो इतना बड़ा रिवॉल्ट हुआ इसके पीछे क्या-क्या र्यूमर्स और प्रोफेसीज थी। र्यूमर्स मतलब आप समझते हैं अफवाह, और प्रोफेसी यानी कि जो भविष्यवाणियाँ होती है कि फ्यूचर में ऐसा होने वाला है वो। तो र्यूमर्स और प्रोफेसीज ने बहुत इंपॉर्टेंट एक रोल प्ले किया था लोगों को एक्शन में लाने के लिए। जैसे कि हमने देखा कि बहादुर शाह के सामने जो सिपाही पहुंचे थे उन्होंने क्या बताया था कि काउज और पिग्स की कोटिंग वाली बुलेट्स हमसे बाइट कराई जा रही हैं। ये बात कर रहे थे इनफील्ड राइफल्स की कार्ट्रिजेस की, जिसकी हमने बात करी थी। ब्रिटिशर्स ने बोला कि नहीं, ये एक र्यूमर्स है जो पूरे नॉर्थ इंडिया में फैल रहे हैं, इन बातों पे आप मत मानो, ये सही नहीं है, हमने ऐसी कोई कोटिंग नहीं करी। लेकिन इनको, इन र्यूमर्स को ये ब्रिटिशर्स रोक नहीं पाए। पूरे नॉर्थ इंडिया में ये र्यूमर्स आग की तरह फैले। इस र्यूमर के बारे में बताया जाता है कि इसका ओरिजिन जो है वो हम ट्रेस कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? Captain Wright rifle instruction depot के एक कमांडेंट थे, इन्होंने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि कहाँ से ओरिजिनेट हुआ ये वाला र्यूमर। इन्होंने बताया कि थर्ड वीक ऑफ जनवरी 1857 में एक लो कास्ट खलासी आता है। खलासी यानी कि जो लो स्टेटस का काम कर रहा होता है, जो एक लेबर टाइप होता है, उसको खलासी टर्म से डिनोट किया जाता है। ये लो कास्ट का खलासी दमदम एक जगह है, वहाँ की मैगजीन में काम करता था। मैगजीन यानी कि मैगजीन यानी कि कोई बुक नहीं, मैगजीन यानी कि यहाँ का जो वेपन्स वगैरह का स्टोरेज यूनिट था उसमें काम करता था। अच्छा, कितने सारे NCERT में टर्म्स होते हैं ना जिनका कोई EXPLANATION नहीं दिया होता है, चाहे वो खलासी हो चाहे मैगजीन हो। काफ़ी मेहनत करके ये वीडियो बना रहा होता हूँ मैं, तारीफ कर दो आज मेरी कमेंट सेक्शन में, ठीक है। <laughs> चलो हम आगे बढ़ते हैं। तो इन्होंने बोला एक ब्राह्मण सिपाही से कि मुझे पानी पिला दो। तो ब्राह्मण सिपाही ने बोला कि नहीं नहीं, तुम नीचे कास्ट करो, तुम टच करोगे मेरा लोटा वो इम्प्योर हो जाएगा। तो इस खलासी ने रिप्लाई दिया कि ठीक है, आज पानी नहीं पिला रहे हो, लेकिन बहुत जल्द तुम्हारा जो रिलीजन है, तुम्हारा जो फेथ है वो डिस्ट्रॉय किया जाएगा, क्योंकि तुम्हें जो बुलेट्स बाइट करनी पड़ेंगी उनमें फैट होगा काउस का और पिग्स का। वैसे यहाँ पे एक और टर्म है एयर लॉन्ग। ये जो एयर लॉन्ग है एक आर्केइक टर्म है, इसका मीनिंग होता है बहुत जल्द, सून तुमको ये करना पड़ेगा। आर्केइक मतलब अब हम ये टर्म यूज नहीं करते, पहले यूज किया जाता होगा। तो अब इस तरीके से इसने बोल दिया और बोला जाता है कि इसके बाद ये र्यूमर स्टार्ट हुआ कि इनमें हमें काउस और पिग्स का फैट की कोटिंग देखने को मिल रही है। तो ये ब्रिटिशर्स की रिपोर्ट थी, इसमें कितनी सच्चाई है कितनी झूठ है, झूठ तो नहीं लिखा था रिपोर्ट में, हमें नहीं पता, हो सकता है इन्होंने मेड अप रिपोर्ट बना दी हो। लेकिन एक बात पक्की है कि इन सिपाहीज के बीच में जो र्यूमर्स फैल रहे थे वो बिल्कुल भी नहीं रुके। और सिर्फ एक र्यूमर नहीं था जो नॉर्थ इंडिया में 1857 के स्टार्ट में फैल रहा था, बहुत सारे र्यूमर्स थे जो फैल रहे थे और बहुत तेज़ी से फैल रहे थे। एक र्यूमर ये था कि हिंदूज और मुस्लिम्स की जो कास्ट है, जो रिलीजन है, उसको डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं ब्रिटिशर्स, जिसके लिए लोग कुछ ना कुछ कॉन्स्पिरेसी रच रहे हैं। तो बोला जाता था कि मार्केट में जो फ्लावर मिल रहा है, जो आटा मिल रहा है, उसमें काऊ और पिग्स की बोन डस्ट मिलाई गई है। तो जो आटा था मार्केट का उसको भी लोगों ने, सिपाहीज ने भी, ऑर्डिनरी सिटीजन ने भी टच करना करना बंद कर दिया। तो क्लियरली हमारे मार्केट में, हमारी सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा फियर और सस्पिशन फैल रहा था इन ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। ये लग रहा था लोगों को ये हमको क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कराना चाहते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा पैनिक हो गया था सोसाइटी में। और ये जो र्यूमर्स है ना, यही लोगों को एक्शन में लेके आ रहे थे। और एक बार एक्शन लोगों ने ले लिया, उसके बाद उनके एक्शन को सपोर्ट मिला एक प्रोफेसी का। प्रोफेसी ये थी, भविष्यवाणी की गई थी कि बैटल ऑफ प्लासी की सेंटेनरी में, यानी कि ठीक 100 साल बाद 23 जून 1857 को हमारा जो ब्रिटिश रूल है वो ख़त्म हो जाएगा। तो अब लोगों को यही लगने लग गया था कि इस प्रोफेसी के बाद कि ये जो अपराइजिंग हो रही है इसी में ब्रिटिश राज कोलैप्स करेगा। तो सिर्फ र्यूमर्स नहीं थे जो हमारी सोसाइटी में फैल रहे थे, कुछ तो इंटरेस्टिंग चीज़ें भी हो रही थी। नॉर्थ इंडिया में हो ये रहा था कि चपातियाँ बांटी जा रही थी। एक रात में एक इंसान आता था, रात के टाइम पे जो वॉचमैन होता था उसको एक रोटी ला के दे देता था और बोलता था कि आप भी 5 ऐसी रोटी बनाओ और आगे फैलाओ, आगे के विलेजेस में बांटो। तो क्या हो रहा है हमारी सोसाइटी में नहीं पता, क्यों हो रहा है नहीं पता, बहुत अजीब अजीब चीज़ें हो रही थी। लेकिन एक चीज़ पक्की है, जो भी चीज़ें हो रही थी अब उसको ऐसे देखा जा रहा था, लोग इसी तरीके से देख रहे थे कि कुछ अपहीवल आने वाला है सोसाइटी में, उथल पुथल होने वाली है और ये सारे उसके साइंस हैं। लेकिन अब सिर्फ र्यूमर्स और प्रोफेसीज सुन के आप ये जज नहीं कर सकते कि उनका सोसाइटी में क्या इम्पैक्ट होगा, क्या इन्फ्लुएंस होगा, या फिर सिर्फ ये नहीं देख सकते आप कि वो फैक्चुअली सही है या नहीं। आपको बैकग्राउंड पता होना चाहिए कि जो लोग मान रहे हैं उन लोग का क्या बैकग्राउंड है, ब्रिटिशर्स ने स-, उन ब्रिटिशर्स ने क्या पॉलिसीज उन लोग के ऊपर लगाई हैं, उनके साथ क्या किया हुआ है, उनके क्या फियर्स हैं, क्या सस्पिशंस हैं इन ब्रिटिशर्स को लेके जो वो ऐसी चीज़ें मानने लग रहे हैं। जो र्यूमर्स सर्कुलेट कब हो पाते हैं, जब वो किसी डीप फियर के साथ रेजोनेट करते हैं, जब वो किसी डीप सस्पिशन के साथ लिंक करते हैं। तो अब हम बैकग्राउंड की बात कर लेते हैं कि क्या वो बैकग्राउंड था जिसके बाद ऐसे र्यूमर्स सोसाइटी में बहुत ज़्यादा फैलना चालू हुए। तो 1820 के बाद से जो पॉलिसीज आई थी, हमारे गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक जो थे ब्रिटिश के, उन्होंने जो पॉलिसीज लगाई, उन्होंने पूरा जो इंडिया का सिस्टम था उसको रिफॉर्म करना चालू कर दिया। वेस्टर्न एजुकेशन ला दिया गया, वेस्टर्न आइडियाज़ प्रमोट हो रहे थे, वेस्टर्न इंस्टीट्यूशन सेटअप हो रहे थे। कुछ इंडियन सेक्शंस की हेल्प लेके इन्होंने हमारे इंडिया में English मीडियम स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ खोल दिए। अब वेस्टर्न साइंस और लिबरल आर्ट्स, लिबरल आर्ट्स यानी कि Humanities और फाइन आर्ट्स और ये सब सोशल साइंसेस, ये सब पढ़ाया जा रहा था। अब हमारे लिए थोड़ा ये नया था, बाहर की चीज़ें हम पे इम्पोज की जा रही थी, तो एक ये चीज़ हो गई। इसके अलावा सती को अबॉलिश किया गया 1829 में, हिंदू विडो रीमैरिज अलाउ किया गया। तो अब वैसे तो ये चीज़ अच्छी है, लेकिन जब कोई बाहर ही आके आपको, आपके ऊपर कोई चीज़ थोपेगा तो वो तो ऐसे ही लगेगा ना कि हमारा जो कल्चर है उसको पूरा चेंज किया जा रहा है। तो इस तरीके से लोगों को लग रहा था, ये माइंडसेट था लोगों का उस टाइम पे। इसके अलावा भी और चीज़ें होती थी, किसी भी लोकल रूलर को हटा दिया जाता था कि आपसे रूल करते नहीं बन रहा, आप मिस गवर्नेंस कर रहे हो, आपको हम, आपका जो टेरिटरी है वो हम आपसे छीन रहे हैं, या फिर आपका जो सन है वो आपका खुद का नहीं है इसलिए आपका टेरिटरी आपसे ब्रिटिशर्स का हो गया। ऐसे जो ब्रिटिशर्स थे गलत तरीकों से कई किंगडम्स को, कई प्रिंसिपैलिटीज़ को अनेक्स करते थे। अवध का केस हम आगे इस चैप्टर में बात करेंगे। इसके अलावा प्रिंसिपैलिटीज़ यानी कि जो प्रिंसली स्टेट्स थे, झांसी हो गया, सतारा हो गया, यहाँ पे भी ऐसे ही अनेक्सेशन किया जो कि लोगों को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करता था। क्यों? क्योंकि जब एक बार अनेक्स कर लिया तो ब्रिटिश वहाँ पे नए सिस्टम लेके आएंगे एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, वहाँ पे नए लॉज बनाए जाएंगे, वहाँ पे लैंड सेटलमेंट चेंज होगा, वहाँ पे रेवेन्यू जिस तरीके से लिया जाता है वो चेंज होगा, वहाँ पे पूरा एक ओवरऑल लोगों की जो लाइफस्टाइल है वो अफेक्ट हो जाएगी। और ये हो रहा था हमारे नॉर्थ इंडिया में, लोगों के लाइफस्टाइल जो थी वो पूरी चेंज की जा रही थी, रिफॉर्म की जा रही थी ब्रिटिश पॉलिसीज़ के थ्रू। जो ब्रिटिश पॉलिसीज़ आ रही थी, अब वो क्या कर रही थी, लोगों को लग रहा था कि जिन चीज़ों को हम चेरिश करते हैं, जो चीज़ें हमें सेक्रेट लगती हैं, वो सारी चीज़ें हमसे इन पॉलिसीज़ के थ्रू छीनी जा रही हैं, चाहे वो हमारे किंग्स हों जिनको हटाया जा रहा है, चाहे वो हमारी सोशल रिलीजियस कस्टम्स हो, चाहे वो हमारी जो लैंड होल्डिंग्स का जो पैटर्न है, लैंड होल्डिंग्स पूरी चेंज हो रही थी, रेवेन्यू पेमेंट का पैटर्न पूरा चेंज हो रहा था। इसके अलावा जो पूरा सिस्टम था सोसाइटी का वो बदल रहा था, लोगों को ये अच्छा नहीं लग रहा था। और जो नया सिस्टम आया था वो लोगों को ऑपरेसिव तो था ही, लोगों को एलियन और इम्पर्सनल भी लग रहा था। एक और चीज़, जले पे नमक किसने छिड़का? क्रिश्चियन मिशनरीज में, जिनका काम ही होता था कि क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करना, तो इन्होंने और आग भड़का दी। इसके बाद इस बैकग्राउंड के कारण जो र्यूमर्स थे वो काफ़ी ज़्यादा फैल रहे थे, क्योंकि र्यूमर्स उन जो फियर्स है ना उनके साथ रेजोनेट कर रहे थे। अब हम अवध की बात कर लेते हैं। 1857 में अवध एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर था, वहां पे क्या-क्या हुआ, कैसे ड्रामा हुआ, क्या सीन हुआ, उसकी पूरी स्टार्ट से बात करते हैं।
1851 में गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने अवध के बारे में बोला कि it is a cherry that will drop into our mouth one day. और पाँच साल बाद 1856 में ये जो अवध का किंगडम था इसको एनेक्स कर लिया गया, इसको ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट बना लिया गया। ये कॉन्क्वेस्ट कुछ स्टेजेस में हुआ, उसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे 1801 में अवध में सब्सिडियरी अलायंस लगाया गया। ये क्या होता है इसको हम समझते हैं। सब्सिडियरी अलायंस लॉर्ड वेलेस्ली ने 1798 में एक सिस्टम बनाया था जिसमें ये था कि जो भी ब्रिटिशर्स के साथ इस कॉन्ट्रैक्ट में आएगा उसको कुछ शर्तें माननी पड़ेंगी। वो शर्तें क्या होंगी? ये थी कि जो सबसे पहले तो ब्रिटिश हैं, इनकी आर्मी ब्रिटिशर्स रिस्पॉन्सिबल होंगे आपके ऊपर जितना भी इंटरनल और एक्सटर्नल थ्रेट आएगा। मान लेते हैं ये आपका किंगडम है तो इसके अंदर जो भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, बाहर से जो थ्रेट्स हैं, उन सबसे ब्रिटिशर्स डील करेंगे और ब्रिटिशर्स आपको बचाएंगे। सेकेंड शर्त है कि आपकी टेरिटरी में ब्रिटिश आर्म कंटिंजेंट खड़ा रहेगा, क्योंकि ऑब्वियसली अब हम आपको प्रोटेक्शन दे रहे हैं तो हमारी आर्मी आपके टेरिटरी में खड़ी होगी और वो टेरिटरी आप, वो आर्मी आपकी प्रोटेक्शन के लिए है, तो उस आर्म कंटिंजेंट के लिए जितना भी रिसोर्सेस लगेगा, जो भी पैसा लगेगा, वो आप प्रोवाइड करोगे। फोर्थ पॉइंट है कि अब आप खुद से किसी अग्रीमेंट में नहीं आ सकते, आप वॉर नहीं कर सकते जब तक हम ब्रिटिशर्स आपको परमिशन नहीं देते हैं। तो बेसिकली एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जो देखने में तो शायद अच्छा लगता है, लेकिन मान लेते हैं एक रूलर ब्रिटिशर्स के साथ इस कॉन्ट्रैक्ट में आ गया तो रूलर की पावर बची ही क्या, अब सब कुछ तो ब्रिटिशर्स कर रहे हैं। प्लस ये जो कॉन्ट्रैक्ट होता था ये काफ़ी ज़्यादा हद तक फोर्सफुली आता था, ब्रिटिशर्स इम्पोज कर देते थे, और यही हुआ हमारे अवध के साथ 1801 में। अब यहाँ के जो नवाब थे ये ब्रिटिशर्स के साथ सब्सिडरी अलायंस के कॉन्ट्रैक्ट में आ चुके थे, तो इनकी जो मिलिट्री फोर्स थी इसको डिसबैंड कर दिया गया। अब इनके किंगडम में ब्रिटिशर्स की ट्रूप खड़ी हो रही थी और ब्रिटिशर्स पूरा रिस्पॉन्सिबल थे इनके यहाँ पे जो भी पुलिस का काम करना है वो करने में। ऊपर से इनके कोर्ट में एक रेसिडेंट बिठा दिया गया। रेसिडेंट कौन होता है? गवर्नर जनरल का एक रिप्रेजेंटेटिव। ये वहां पे बिठाया जाता था उन एरियाज में जहां पे अभी ब्रिटिश रूल नहीं आया है। फॉर एग्जाम्पल अवध में नेम सेक के लिए तो हमारे नवाब ही यहाँ के रूलर है ना यहाँ अभी के टाइम पे, तो वहां पे कोर्ट में इस रेसिडेंट को बिठा दिया गया है और जो हमारे नवाब है अब खुद से कोई फॉरेन पॉलिसी का काम, खुद से कोई इंटरनल डिसीजंस नहीं ले सकते, इनको बातें माननी पड़ रही हैं इस रेसिडेंट की जो कि एक ब्रिटिश ऑफिशियल है। तो नवाब की पूरी पावर खत्म हो गई। अब नवाब के एरिया में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करवाना है तो उनको ब्रिटिशर्स की ज़रूरत पड़ेगी, ब्रिटिशर्स ही करेंगे जो करेंगे। इनके एरिया में अगर मान लेते हैं कोई चीफ या फिर तालुकदार रिबेल कर देता है तो नवाब खुद से कुछ नहीं कर सकते, ब्रिटिशर्स संभाल लें तो संभाल लें। अब इस टाइम पे हो क्या रहा था ना, ब्रिटिशर्स को जो अवध वाला रीजन है ये काफ़ी ज़्यादा डेस्परेटली चाहिए था। क्यों चाहिए था? सबसे पहले तो यहाँ पे इंडिगो कॉटन का प्रोडक्शन बहुत अच्छे से हो सकता था, यहाँ की सॉइल फर्टाइल थी, तो इसको अपर इंडिया यानी कि हमारा जो नॉर्दर्न इंडिया है उसका पूरा एक प्रिंसिपल मार्केट बनाया जा सकता था। फिर 1850s के टाइम तक जो सारे मेन रीजन्स थे, फॉर एग्जांपल मराठा लैंड, दोआब, कर्नाटक और पंजाब और बंगाल, ये सब ब्रिटिशर्स कैप्चर कर चुके थे। अभी हम नीचे मैप में भी इसको देख लेंगे कि क्या-क्या रीजन्स हमारे ब्रिटिशर्स के हाथ में आ चुके थे। तो अगर 1856 में जो अवध का एनेक्सेशन है ये ब्रिटिश कर लेते हैं तो ये माना जा रहा था कि अब पूरे जो मेजर एरियाज हैं वो कंप्लीट हम कंप्लीटली एनेक्स कर चुके होंगे। तो बंगाल से जो शुरुआत हुई थी लगभग 100 साल बाद अब फाइनली सारे मेजर एरियाज ब्रिटिशर्स के हाथ में आ जाएंगे। तो यही हुआ 1856 में। और लॉर्ड डलहौजी जिस भी जगह पे एनेक्स करते थे ना, तो वहाँ की जनता गुस्सा होती थी, वो डिसअफेक्शन वहाँ पे देखने को मिलता था, यानी कि जनता डिससेटिस्फाइड होती थी कि कैसे हमारे राजा को आपने हटा दिया। ये सारे एरिया सारे प्रिंसिप-, प्रिंसिपैलिटीज में होता था। लेकिन अवध में जो लोगों को गुस्सा आया ना, इतना गुस्सा कहीं और हमें देखने को नहीं मिला था, इसलिए 1857 के रिवॉल्ट में हमें अवध में काफ़ी ज़्यादा फाइट देखने को मिलती है। यहाँ के जो नवाब थे वाजिद अली शाह, इनको डिथ्रोन किया गया और एग्जाइल टू कलकत्ता, यानी कि इनको यहाँ से लखनऊ से निकाल के कलकत्ता भगा दिया गया। ये बोला गया कि आप मिसगवर्न कर रहे हो, आपसे गवर्नेंस नहीं हो रही है, तो इसलिए इनको मिसगवर्नेंस के आरोप में निकाल दिया गया, यहाँ से डिथ्रोन और एग्जाइल कर दिया गया। और ये माना जा रहा था, ब्रिटिशर्स को लग रहा था कि वाजिद अली शाह उतने भी पॉपुलर नहीं है, थोड़े दिन जनता गुस्सा होगी, दुखी होगी, फिर ठीक हो जाएगा, ये एक अनपॉपुलर रूलर है। लेकिन सीन जस्ट उल्टा था, वाजिद अली शाह एक बहुत पॉपुलर रूलर थे और लखनऊ की पूरी जनता इनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। तो जब इन्होंने अपने प्यारे लखनऊ को छोड़ा तो बहुत सारे लोग इनको पीछा करने लगे, इनका इनके साथ साथ पीछे पीछे चलने लगे और कानपुर तक पहुंच गए, सिंगिंग सॉन्ग्स ऑफ लेमेंट, यानी कि दुख भरे गा-, गाने गा रहे थे और इनके पीछे पीछे चले जा रहे थे कि हमारे नवाब को मत भगाओ, हमारे नवाब को निकाला जा रहा था, तो उसमें ये जनता पूरी बहुत ज़्यादा दुख थी। तो इस टाइम पे हमें बहुत सेंस ऑफ ग्रीफ और एक सेंस ऑफ लॉस इस जनता में देखने को मिल रहा था, जिसमें इस टाइम के जो ऑब्जर्वर थे वो रिकॉर्ड भी कर रहे थे सेंस ऑफ लॉस को। तो ये हमें देखने को मिलता है। बहुत सारे राइटर्स ने इसके बारे में लिखा। एक राइटर ने लिखा कि the life was gone out of the body and the body of this town had been left lifeless. ये बताते हैं कि एक भी स्ट्रीट नहीं थी, एक भी मार्केट, एक भी ऐसा घर नहीं था जो गु-, दुख में, सौरों में, एगनी में रोया ना हो, जो अपने जान आलम, अपने नवाब के सेपरेशन से दुखी ना हो। एक फोक सॉन्ग हमें देखने को मिलता है विच बिमोन्ड, बिमोन्ड यानी कि जब आप अपने सौरों को एक्सप्रेस करते हो, जो सब अपने बिमोन कर रहा था, अंग्रेज बहादुर आई मुल्क लाइन लीनो, यानी कि अंग्रेज आए और हमारा कंट्री हमसे छीन रहे हैं, हमारा सब कुछ हमसे छीन रहे हैं। इस मैप में आप 1857 तक का ब्रिटिश का कंट्रोल देख सकते हो, कितने सारे रीजन्स पे जो भी हमारे इंपॉर्टेंट टाउन्स थे वो सारे ब्रिटिशर्स ने इस टाइम तक कैप्चर कर लिए थे। तो अब क्या हुआ, एक तरफ पे जनता बहुत ज़्यादा दुखी थी कि उनका जो नवाब है वो उनसे छीन रहा है, दूसरी तरफ ये जो इमोशनल अपहीवल था वो मटीरियल लॉस से और भी ज़्यादा एग्रेवेट हो गया। बेसिकली अब एक तरफ अगर नवाब जाएगा तो उसका दुख है, लेकिन जब नवाब जाएगा तो जो उनका कोर्ट है, जो उनका कोर्ट का कल्चर है, वो भी डिसबैंड हो जाएगा, वो भी डिसॉल्व हो जाएगा, यानी कि बहुत सारे लोगों की जॉब चली जाएगी। Musicians, dancers, poets, artisans, cooks, retainers, retainers यानी कि जितने भी नौकर होते थे इनके कोर्ट में, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स, इन सब का जो लाइवलीहुड है वो छिन जाएगा। तो एक तरफ इमोशनल पेन, दूसरी तरफ वो इमोशनल पेन मटेरियल लॉस के साथ कनेक्ट हो गया तो और भी ज़्यादा बढ़ गया। तो अब जो मल्टीपल प्रॉब्लम्स लिंक हो रही हैं, इन्होंने क्या किया, प्रिंसेस हो चाहे तालुकदार हो चाहे पेजेंट्स हो चाहे सिपाहीज हो, या अलग अलग क्लास के लोगों को लिंक कर दिया और अब सारे लोग फिरंगी राज को अपना दुश्मन की तरह देख रहे थे। इस तरीके से देख रहे थे कि जो फिरंगी राज है ये हमसे हर वो चीज़ छीन रहा है जिसको हम डियर मानते हैं, जिसको हम वैल्यू करते हैं, जिसको हम रिस्पेक्ट करते हैं, और सब अब अगेंस्ट हो गए फिरंगी राज के। और यही जो इमोशंस थे ये हमें 1857 के रिवॉल्ट में इधर पे देखने को मिलते हैं। जो अवध है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंटेंस फाइट हुई थी, क्योंकि अब लोग किस तरीके से देख रहे थे ये जो एलियन ऑर्डर है, ये जो फिरंगी राज है, इसको हमें हटाना है क्योंकि ये हमारा दुश्मन है। फिर जो हमारे अवध का अनेक्सेशन था, इसने सिर्फ नवाब को नहीं हटाया, इसने यहाँ के तालुकदारों को भी डिस्पोजेस कर दिया था। क्या यहाँ के जो कंट्री साइड था अवध का हमारे, यहाँ पे बहुत सारे एस्टेट्स और बहुत सारे फोर्ट्स थे इन तालुकदारों के, जो कि कई जनरेशन से यहाँ पे पावर होल्ड करते हैं, इस जगह को कंट्रोल कर रहे थे। ब्रिटिश जब आए तो उनको ये पावर अच्छी नहीं लगी। ब्रिटिशर्स के आने के पहले ये जो तालुकदार थे इनके पास आर्म्ड रिटेनर्स यानी कि अपने खुद के सिपाही होते थे इनके अंडर में, ये फोर्ट्स बनवाते थे अपने और काफ़ी हद तक ऑटोनॉमी को मेंटेन करते थे। बस इनको इतना करना होता था कि जो नवाब थे उसकी सुजरेनिटी एक्सेप्ट करनी पड़ती थी कि ठीक है भाई आप हमारे सुपीरियर हो, हम आपके अंडर में हैं और हम अपने जो ताल्लुक का लैंड रेवेन्यू है वो आपको टाइम पे देते रहेंगे। इतना ये लोग एक्सेप्ट करते हैं तो इनके पास काफ़ी पावर अपने जगह पर होती थी, काफ़ी ज़्यादा ऑटोनॉमस ही होते थे। कई तालुकदार के पास, जो बड़े तालुकदार के थे उनके पास 12,000 फुट सोल्जर्स थे, जो छोटे थे उनके पास भी 200 फुट सोल्जर्स थे। लेकिन ब्रिटिशर्स ऑफकोर्स इतनी पावर इनके पास देखना नहीं चाहते थे। तो सबसे पहले इनकी आर्मी बंद कराई, इनको डिसार्म किया, इनके फोर्ट्स को डिस्ट्रॉय करवाया और उसके बाद अनेक्सेशन के बाद जो पहला इन्होंने यहाँ पे लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट प्लान लगाया ब्रिटिशर्स ने, उसने तालुकदार की पावर को और बहुत हद में कम कर दिया। सबसे पहला यहाँ का जो रेवेन्यू सेटलमेंट था वो था समरी सेटलमेंट ऑफ 1856। इसमें ये बोला गया कि जो तालुकदार है ना, इंटरलोपर्स हैं, बेसिकली इनका लैंड खुद का इनका एक्चुअल में नहीं है, बल्कि इन्होंने क्या किया, फ्रॉड किया है। इन्होंने अपनी पावर को यूज करके यहाँ पे फालतू में घुस गए हैं, इंटरलोपर बन गए हैं यहाँ के, और इनका कोई एक्चुअल स्टेक नहीं है लैंड में, बल्कि ये फ्रॉड वगैरह करके यहाँ पे पावर में आ गए हैं। तो समरी सेटलमेंट ने तालुकदार से जहाँ जहाँ तक पावर छीनी जा सकती थी वहाँ वहाँ पे इन्होंने पावर छीनी इन तालुकदार से। अगर अपन नंबर्स की बात करें तो ब्रिटिशर्स के पहले 67% से ज़्यादा जो अवध के विलेजेस थे वो इन तालुकदार के अंडर में आते थे, लेकिन समरी सेटलमेंट लगाने के बाद ये नंबर पहुंच गया 38% तक। तो जो तालुकदार थे उनकी पावर बहुत कम हो रही थी, और स्पेशली जो सदर्न अवध था यहाँ पे तो बहुत सारे तालुकदार ने अपना आधे से ज़्यादा जो विलेजेस थे वो लूज कर दिए थे। तो ब्रिटिशर्स इनकी पावर काफ़ी ज़्यादा कम कर रहे थे।
ब्रिटिश ऑफिसर्स का ये मानना था कि जब तालुकदास जो कि इंटरलोपर्स हैं इनको हम निकालेंगे तो जो एक्चुअल टिलर्स है लैंड के, जो एक्चुअल हमारे ओनर्स होने चाहिए, जो हमारे पेजेंट्स हैं, इनके ऊपर से बर्डन कम होगा, इनका एक्सप्लॉयटेशन सोसाइटी में कम होगा और स्टेट का जो प्रॉफिट है वो भी बढ़ेगा। तो एक तरफ जो चीज़ है कि स्टेट का रेवेन्यू बढ़ेगा, ये तो काफ़ी बढ़ा, लेकिन जो बर्डन था वो कभी भी कम नहीं हुआ। ऑफिशियल्स को बहुत जल्द पता चला कि यहाँ पे हमने जो असेसमेंट किया है वो बहुत ज़्यादा ओवर असेस्ड है, यानी कि बहुत एग्जॉर्बिटेंटली हाई प्राइसेस चार्ज किए जा रहे हैं एज लैंड रेवेन्यू। कई जगहों पे थर्टी से सेवेंटी परसेंट तक रेवेन्यू डिमांड बढ़ा दी गई थी। तो डिमांड तो बढ़ती जा रही है, पेजेंट्स भी सफ़र कर रहे हैं और तालुकदास भी खुश नहीं थे। तो इस एनेक्सेशन से नवाब को निकाला गया, सबको इमोशनली प्रॉब्लम्स हुई, फिर मटीरियल लॉस हुआ, तालुकदास भी दुखी हैं, पेजेंट्स भी दुखी हैं, किसी का फायदा नहीं हुआ। तो जैसे ही आपने तालुकदास को डिस्पोजेस किया, आपने जो पूरा सोशल स्ट्रक्चर था, एक सोशल ऑर्डर था, उसको ब्रेक कर दिया। जो पेजेंट्स थे कहीं ना कहीं कनेक्टेड थे इन तालुकदास की तरफ, थोड़ी लॉयल्टी रखते थे इनकी तरफ, इनको काफ़ी ज़्यादा रिलेशन भी था, कई बार पैट्रोनेज भी प्रोवाइड कर देते थे तालुकदास इनको, तो कई बार सपोर्ट भी करते थे। तो हाँ, पुराने टाइम में जो तालुकदास थे वो ऑपरेसर्स ज़रूर थे, कई ड्यूज चार्ज करते थे, कई बार अटैक करते थे इन पेजेंट्स पे, लेकिन ये फादर फिगर्स की तरह भी थे, बहुत सारे इनमें से अच्छे लोग भी थे। तो कई बार क्या होता था ना कि भले ये लोग ड्यूज़ वगैरह चार्ज कर रहे हैं पेजेंट से, लेकिन अगर पेजेंट को हार्डशिप फेस करनी पड़ती है, पेजेंट पे नहीं कर पा रहा है ड्यूज़ वगैरह, तो उनको कई बार माफ़ भी कर देते थे। लेकिन जब ब्रिटिशर्स पावर में आ गए तो पहली चीज़ तो ओवर असेसमेंट है लैंड का, तो वो जो ओवर असेसमेंट है डायरेक्टली किसको फेस करना पड़ रहा है, इन पेजेंट्स को। दूसरी चीज़ क्या है कि अब जो कलेक्शन के मेथड है वो इनफ्लेक्सिबल है, यानी कि अगर आप किसी रीज़न से पे नहीं कर पा रहे हो, मान लेते हैं हार्डशिप्स का टाइम चल रहा है, आप क्रॉप फेलियर आ गया है, फिर कोई प्रॉब्लम आ गई, तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तालुकदार शायद एक बार माफ़ कर देते, ब्रिटिशर्स माफ़ नहीं करेंगे। तालुकदार शायद एक बार बोल देते कि चलो बाद में दे देना, अगले साल दे देना, लेकिन ब्रिटिशर्स ना तो कम करेंगे रेवेन्यू, ना तो पोस्टपोन करेंगे। और अगर कोई फेस्टिवल वगैरह आता है या फिर कुछ ओकेशन आती है तो भी आपको तालुकदास लोन वगैरह दे देते थे, ये ब्रिटिशर्स प्रोवाइड नहीं करेंगे। तो पूरा सिस्टम ब्रेक डाउन कर दिया गया, तालुकदास भी दुखी हैं, पेजेंट्स भी दुखी हैं। ये इसीलिए जब 1857 में अवध का जो रिवॉल्ट था वो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग था और काफ़ी ज़्यादा इंटेंस फाइट यहाँ पे हमें देखने को मिली थी, क्योंकि जब रिवॉल्ट हुआ तो लड़ कौन रहा था, यही लोग पेजेंट्स लड़ रहे थे, तालुकदास लड़ रहे थे। हमें ये भी देखने को मिलता है कि जो तालुकदास थे ये नवाब ऑफ अवध जो हमारे वाजिद अली शाह थे उनकी तरफ काफ़ी ज़्यादा लॉयल थे इनमें से बहुत सारे। तो जब नवाब की वाइफ बेगम हजरत महल फाइट करी थी ब्रिटिशर्स के साथ, तो बहुत सारे तालुकदार आए और उन्होंने इनको सपोर्ट किया और इनके साथ वॉर करी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। और जब ये लोग हार भी गए उसके बाद भी ये इनके साथ थे। क्यों? क्योंकि ये लॉयल थे नवाब की तरफ और उनकी वाइफ की तरफ। अब ये जो हमने पेजेंट्स लोगों की, जो तालुकदार लोगों की जो प्रॉब्लम सुनी है, ये सिपॉय लाइंस तक भी बहुत जल्दी पहुंचती थी, क्योंकि सिपॉइज जो हमारे ब्रिटिश के सिपॉइज थे वो इन अवध के विलेजेस से ही रिक्रूट हुए थे। तो इन विलेजेस में जो इन पेजेंट्स की हम बात कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं सिपॉइज की फैमिलीज की ही हम बात कर रहे हैं। तो एक तरफ तो सिपॉइज उससे भी दुखी थे कि इन लोग के साथ गलत ट्रीटमेंट हो रहा है, दूसरी तरफ सिपॉइज की भी खुद की प्रॉब्लम्स थी, इनको काफ़ी पेमेंट लो किया जाता था, इनको लीव्स नहीं मिलती थी। तो ये एक तरफ प्रॉब्लम्स, और 1850s के बाद से हमें और नई प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। वो क्या थी? अब जो रिलेशनशिप था इन सिपॉइज का अपने सुपीरियर्स के साथ, यानी कि वाइट ऑफिसर्स के साथ, जो ब्रिटिशर्स थे उनके साथ, वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो रहा था 1850s में। 1820s में क्या होता था, ये जो सुपीरियर्स होते थे ये फ्रेंडली रिलेशन रखने की कोशिश करते थे इन सिपॉइज के साथ। ये लोग लीजर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते थे सिपॉइज के साथ। फॉर एग्जाम्पल रेसलिंग हो गया, फेंसिंग यानी कि तलवारबाजी करते थे इन लोगों के साथ, हॉकिंग यानी कि शिकार पे जाते थे इन सिपॉइज के साथ, हिंदुस्तानी लैंग्वेज में फ्लुएंट थे, हमारे इंडिया के जो कल्चर है, कस्टम्स है, उनको भी जानते थे। तो बेसिकली काफ़ी फ्रेंडली थे इन सिपॉइज की तरफ। एक तरफ डिसिप्लिनेरियन फिगर्स थे यानी कि स्ट्रिक्ट भी थे, लेकिन दूसरी तरफ फादर फिगर्स भी थे, तो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली रिलेशंस भी होल्ड करने की कोशिश ये लोग कर रहे थे। लेकिन ये चीज़ 1840s आते आते एकदम से चेंज हो गई। 1840s में क्या हुआ, जो ऑफिसर्स थे ना ब्रिटिशर्स के, इनमें आ गई सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी। अब ये अपने सिपॉइज को रेशियली इंफीरियर ट्रीटमेंट दे रहे हैं, riding roughshod over their sensibility, यानी कि अब इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि सिपॉइज को बुरा लग रहा है या फिर उनके क्या इमोशंस हैं, इनको ध्यान नहीं दे रहा है, बल्कि उनको काफ़ी हार्शली ट्रीट करने लग गए, वर्बली अब्यूज़ कर रहे हैं, फिजिकली वायलेंस कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा फिजिकल वायलेंस कॉमन हो गया था। हेंस जो सिपॉइज और ऑफिसर्स का बीच का गैप था वो काफ़ी ज़्यादा ग्रो होने लगा। अब जो पहले फ्रेंडलीनेस थी, अब जो पहले ट्रस्ट का एक सेंस था, वो सस्पिशन से बदल गया, और यही हमें देखने को मिला कार्ट्रिज वाले सीन, सीन में। अगर पहले जैसे रिलेशन होते तो शायद ये र्यूमर कभी फैलता ही नहीं, शायद ऐसी चीज़ें होती ही नहीं, लेकिन अब सिंस सस्पिशन आ चुका है तो हमें कार्ट्रिज वाला एपिसोड देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, सिपॉइज और हमारा जो रूरल वर्ल्ड है, हमारा जो पेजेंट्स वगैरह है, इनके बीच का जो लिंक है वो हमारा जो म्यूटिनी था वो बहुत जल्दी एक रिबेलियन में कन्वर्ट ही इसलिए हुआ था क्योंकि इन लोगों के बीच में एक कनेक्शन था। हमारे जो सिपॉइज थे बंगाल की आर्मी के, ये बहुत सारे अवध और ईस्टर्न यूपी से रिक्रूट किए जाते थे। अवध को बोला भी जाता था कि the nursery of Bengal army. हमारा जो, अ, सिपॉइज थे बहुत सारे इनमें से अपर क्लास के थे, बहुत सारे इनमें से ब्राह्मण्स थे। तो यहाँ पे अब क्या हुआ, जो फैमिलीज़ के साथ प्रॉब्लम्स आ रही, जो पेजेंट लोगों के साथ प्रॉब्लम्स आती हैं, वो सिपॉय लाइंस तक पहुंचती हैं। और सिपॉय लाइंस की जो प्रॉब्लम्स है, सिपॉय लाइंस के जितने भी थ्रेट्स हैं, ये बहुत जल्दी विलेजेस तक पहुंचते हैं। सिपॉइज के जो फियर्स थे कि हमारा कार्ट्रिज वाला एपिसोड हो रहा है, हमें क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कराने की कोशिश की जा रही है, या फिर हमें लीव्स नहीं मिल रहा है, या फिर हमारे साथ अब्यूज़ हो रहा है, हमारे साथ अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं हमें मिल रहा है, ये सब विलेजेस तक बहुत जल्दी पहुँचता था। और ये जो लिंक था एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था हमारे अपराइजिंग के पीछे, इसलिए जो म्यूटिनी थी बहुत जल्दी एक रिबेलियन में कन्वर्ट हो गया। इसलिए जब सिपॉइज ने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट आवाज़ उठाई तो उनके जो विलेजेस में भाई बंधु थे उन्होंने भी बहुत जल्दी ज्वाइन किया। बहुत जल्दी सिपॉइज के साथ ऑर्डिनरी सिटीजन भी रिवोल्ट में आ गए और एक रिबेलियन यहाँ पे बहुत जल्दी खड़ा हो गया। अब एक क्वेश्चन आता है, व्हाट rebels वांटेड, rebels का क्या माइंडसेट था? प्रॉब्लम ये है कि सिंस ब्रिटिशर्स विक्टर्स थे इस फाइट के एट द एंड, ब्रिटिशर्स ने जितनी भी चीज़ें रिकॉर्ड करी उसमें उन्होंने अपने ट्रायल्स एंड ट्रिबुलेशंस यानी कि अपने जो सफरिंग्स थे वो लिखे, इन्होंने अपना हीरोइज्म दिखाया और rebels के बारे में क्या बोल दिया कि ये लोग अनग्रेटफुल और बारबेरिक, बारबेरिक पीपल हैं। एक तरफ ये लोग रिप्रेस कर रहे थे, उस रिप्रेशन का मतलब ये भी था कि जो rebels हैं उनकी वॉइस को दबाया जाए। हमें बहुत कम ही ऐसे रिकॉर्ड्स देखने को मिलते हैं जहाँ पे हमें rebels का वर्जन देखने को मिलता है, rebels का विजन देखने को मिलता है। प्लस एक प्रॉब्लम ये भी थी, ज़्यादातर जो सिपॉइज और ऑर्डिनरी सिटीजन थे वो लिटरेट नहीं थे, तो ये लोग ज़्यादा कुछ लिख भी नहीं पा रहे थे। तो सिर्फ हमें प्रोक्लेमेशंस और इश्तेहार यानी कि जो अपील्स किए जा रहे थे सिर्फ यही देखने को मिलते हैं, जो कि हमें रेबल लीडर्स का थोड़ा बहुत माइंडसेट बता रहे थे। इसमें क्या हो रहा था, ये लोग अपने आइडियाज़ प्रोपेगेट कर रहे थे और लोगों को ज्वाइन करवाने की कोशिश कर रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग रिबेलियन का पार्ट बने। तो सिर्फ यही हमें अपील्स देखने को मिलती है जिससे हमें थोड़ा बहुत आइडिया लगता है कि rebels क्या सोच रहे थे। इसके अलावा ज़्यादातर जो हमारा 1857 का रिकंस्ट्रक्ट है वो रिकंस्ट्रक्शन होता है ब्रिटिशर्स जो लिख रहे थे उसके थ्रू, लेकिन इससे हमें सिर्फ ऑफिशियल्स का माइंडसेट पता चलता है और rebels के बारे में बहुत कम टेक्स्ट देखने को मिलता है। लेकिन एक टेक्स्ट जो है वो है हमारे प्रोक्लेमेशंस और इश्तेहार जो हो रहे थे, जो अपील्स किए जा रहे थे, जिसमें हमें क्या देखने को मिल रहा था कि आप किसी भी सोसाइटी के सेक्शन के हो, आप किसी भी कास्ट और क्रीड के हो, आपको रिवॉल्ट में ज्वाइन करना चाहिए। वैसे आपने टर्म सुना होगा कई बार क्रीड, इसको आप रिलीजन का ही छोटा भाई मान सकते हो, यहाँ पे आप रिलीजन टर्म भी यूज़ कर सकते हो। तो प्रोक्लेमेशन में क्या हो रहा था, बहुत सारे प्रोक्लेमेशंस मुस्लिम प्रिंस लिख रहे थे, बहुत सारे प्रोक्लेमेशन इन प्रिंसेस वगैरह के नाम पे लिखे जा रहे थे। तो भले ही एक मुस्लिम लीडर के अंडर में प्रोक्लेमेशन किया गया है, लेकिन हिंदू लोगों के जो सेंटीमेंट्स थे उनका भी काफ़ी ध्यान रखा जा रहा था। यहाँ पे हिंदू और मुस्लिम में हमें काफ़ी यूनिटी देखने को मिलती है और ये बोला जा रहा था we both have something to gain और लूज इक्वली। इन इश्तेहार में ये बोला जा रहा था कि हमें जो प्री ब्रिटिश टाइम था जहाँ पे हिंदू और मुस्लिम यूनिटी देखने को मिलती है, जब हमारे पास मुगल रूलर्स थे, मुगल एम्पायर को काफ़ी ग्लोरीफाई किया जाता था कि हम हिंदू मुस्लिम कितने अच्छे से साथ में रहते थे, और अब बेसिकली वापस से वो यूनिटी लाने का काम है और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जाने का काम है।
बहादुर शाह के नाम पे जो प्रोक्लेमेशन किया गया था उसमें यही बात बोली गई थी, चाहे आप मोहम्मद के आइडियल्स मानते हुए आओ चाहे महावीर के आइडियल्स मान रहे हो, आपको इस रिवोल्ट को ज्वाइन करना चाहिए। तो इस टाइम पे हमें हिंदू मुस्लिम जो गैप है वो बहुत कम देखने को मिलता है। इसके हमें ये भी केसेस देखने को मिलते हैं कि ब्रिटिशर्स डिवाइड करना चाह रहे थे। बरेली वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में 1857 दिसंबर में ब्रिटिशर्स ने 50,000 रुपीस स्पेंड किए कि कुछ ना कुछ हिंदू मुस्लिम दंगे भड़क जाएं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ये अटेम्प्ट फेल हो गया। ये जो प्रोक्लेमेशन है इसको आप पढ़ना चाहते हो तो ये बहुत बड़ा प्रोक्लेमेशन है, इसको आप पॉज करके पढ़ सकते हो। ये जो प्रोक्लेमेशंस हो रहे थे इसमें ब्रिटिश रूल जो फिरंगी राज है उससे एसोसिएटेड जितनी भी चीज़ें थी उसको कंप्लीटली रिजेक्ट किया जा रहा था। जो ब्रिटिशर्स एनेक्सेशंस करते थे, चीट करके लोगों से उनके टेरिटरीज ले लेते थे, इसकी काफ़ी बुराई की जा रही थी। इन लोगों ने जो ट्रीटीज़ ब्रोक किए ब्रेक किए थे उसके बारे में बताया जा रहा था। और जो रेबल लीडर्स थे ये बोल रहे थे कि इन ब्रिटिशर्स को हम ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो सारे लोगों को गुस्सा किस चीज़ पे आया था ना, एक गुस्से का रीज़न बहुत बड़ा ये था कि जो लैंड होल्डिंग्स छीनी जा रही थी। हमने पिछले चैप्टर में बहुत बात करी थी, इस चैप्टर में हम बात कर चुके हैं, चाहे छोटे पेजेंट्स हो चाहे बड़े लैंड लैंड होल्डर्स हो, सभी के साथ क्या हो रहा था कि ब्रिटिशर्स चीट करके इनका लैंड इनसे छीन ले रहे थे। काफ़ी अनफेयर ट्रीटमेंट इनके साथ हो रहा था, जिसके कारण लोग ब्रिटिशर्स से बहुत ज़्यादा गुस्सा थे। तो अब इस फिरंगी राज को अपना दुश्मन माना जा रहा था और बोला जा रहा था कि जो फिरंगी राज है ये हमसे हमारा वे ऑफ लाइफ छीन रहा है। तो हमारे Rebels क्या चाहते थे, जो पुराना वर्ल्ड था उसको रिस्टोर करवाना चाहते थे। यही चीज़ हमें प्रोक्लेमेशंस में देखने को मिलती है। हिंदू मुस्लिम्स को अब कन्वर्जन का डर लग रहा था कि हमें क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कराने की कोशिशें की जाएंगी, और यही जो फियर था ये र्यूमर्स के साथ रेजोनेट हो रहा था, जिसके कारण र्यूमर्स बहुत सारे सोसाइटी में फैल रहे थे। तो अब लोगों को क्या बोला जा रहा था, सारे इन जो लोग रेबेलियन में आए थे कि आप आओ इस फाइट में ज्वाइन करो अपने लाइवलीहुड, अपने फेथ, अपने ऑनर और अपनी आइडेंटिटी के लिए। It is a fight which is fight for a greater public good. और जैसे कि मैंने पहले आपको बताया था कि जब ये म्यूटिनी एक रेबेलियन में कन्वर्ट हुआ था तो जो अटैक का अटैक का जो टारगेट था वो काफ़ी वाइड हो गया था। तो जितने भी ऐसे लोग थे जो रिच एलिट्स थे, जिनको ब्रिटिशर्स का पार्टनर माना जाता था, ब्रिटिशर्स का अलाइज माना जाता था, इन लोगों पे भी अटैक किया जा रहा था। Rebels जानबूझ के ये जो रिच एलिट्स हैं इनको ह्यूमिलिएट करना चाहते थे, इनको अटैक करना चाहते थे, क्योंकि ये रिच एलिट्स भी पास्ट में काफ़ी ज़्यादा ऑपरेसर्स रहे हैं। तो जो मनी लेंडर्स होते थे इनके अकाउंट बुक्स जलाए जा रहे थे, इनको रैनसैक किया जा रहा था, इनके घरों को यानी कि अटैक किया जा रहा था, लूटा जा रहा था। तो हमें देखने को मिल रहा है कि अब हायरार्कीज को पूरा ख़त्म किया जा रहा है कि अब आप ऊपर नीचे नहीं हो, अब तो हम ही हैं जो हैं। अब इस तरीके से देखने को मिलता है कि इगैलिटेरियन सोसाइटी का विजन आ रहा था कि सब लोग को हम इक्वली अब फ्यूचर में ट्रीट करेंगे। लेकिन जो हमें प्रोक्लेमेशंस देखने को मिलते हैं उसमें हमें क्या देखने को मिलता है कि यूनिटी की बात करी जा रही थी, लेकिन ये विजन नहीं दिखाया जा रहा था कि इगैलिटेरियन सोसाइटी लेके आएंगे। ये हमें एक्शंस के थ्रू थोड़ा समझ में आता है। इन प्रोक्लेमेशंस में क्या बात हो रही थी कि फिरंगी राज के अगेंस्ट जाओ और फिरंगी राज को हम खत्म करेंगे। अब जब एक बार ब्रिटिश रूल कोलैप्स हो गया तो Rebels ने क्या किया, दिल्ली, लखनऊ, कानपुर जैसे जगहों पर स्ट्रक्चर को वापस से इस्टेब्लिश किया। इन्होंने यहाँ पे एक अथॉरिटी सेटअप किया, एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप बनाया। अब यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलता है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप था ये ज़्यादा दिन तक तो नहीं टिक पाया, जब ब्रिटिशर्स ने अटैक किया तो ये फेल हो गया। लेकिन इन लोगों की कोशिशों में हमें समझ में आता है ये लोग क्या चाहते थे। हमें देखने को मिलता है एटीन्थ सेंचुरी का जो प्री ब्रिटिश मुगल एरा था उसको वापस लाने की कोशिश की जा रही थी। उस टाइम पे जो पोस्ट होती थी जिस तरीके से वो पोस्ट की गई थी, अरेंजमेंट्स किए गए लैंड रेवेन्यू के कलेक्शन के लिए, ट्रूप्स के पेमेंट्स के लिए, लूट और प्लंडर करने का, लूटपाट मचाने का जो आ, काम लोग कर रहे थे उसको बंद करवा दिया गया। प्लस इन लोगों को पता था कि ब्रिटिशर्स वापस से अटैक करेंगे, तो ब्रिटिशर्स के अटैक के लिए भी प्रिपरेशंस किए जा रहे थे। क्या किए गए, चेन्स ऑफ कमांड सेटअप किया कि भाई जो हमारी मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन उसमें कौन लीडर होगा, कौन ऊपर नीचे होगा, ये पूरा ऑर्गेनाइज करने का इन्होंने काम किया। और प्री हमारा प्री ब्रिटिश मुगल वर्ल्ड जो था उसको एज सिंबॉलिक चीज़ देखा जा रहा था कि ये वो दुनिया है जो हमें वापस चाहिए, जिसको हमसे ब्रिटिशर्स ने छीना था। तो प्री ब्रिटिश एटीन सेंचुरी का जो मुगल वर्ल्ड था उसको वापस लगाया जा रहा था। एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर्स में हमें देखने को मिलता है कि कोशिश की गई थी जो अब वॉर होगी आगे उसके लिए हम अच्छे से प्रिपेयर कर सकें, लेकिन जब ब्रिटिश ऑनस्लॉट हुआ, जब ब्रिटिशर्स ने अटैक किया, तब ये सर्वाइव नहीं कर पाए। हाँ, अवध जो था वहाँ पे हमें सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस देखने को मिलती है ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। यहाँ पे जो इन्होंने चेन ऑफ कमांड सेटअप किया था वो काफ़ी टाइम तक सर्वाइव किया। इनका जो कोर्ट था जो इन्होंने सेटअप किया था वो काफ़ी टाइम तक सर्वाइव किया। लखनऊ जो कि अवध का कैपिटल था, यहाँ पे हमें अर्ली 1858 तक भी देखने को मिलता है कि इन्होंने जो अरेंजमेंट्स किए थे ये चल रहे थे, लेकिन एट the end ये भी इन लोगों के हाथ से निकल गया और ब्रिटिशर्स जीत गए। अब हम बात करते हैं ब्रिटिशर्स ने जो रिप्रेशन का काम है, इस अपराइजिंग के अगेंस्ट जो एक्शंस है वो ब्रिटिशर्स ने कैसे लिए। इन लोगों के लिए जो 1857 का रिवॉल्ट था वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक था, ब्रिटिशर्स के लिए भी ईजी नहीं था इस रिबेलियन को ख़त्म करना, लेकिन ब्रिटिशर्स ने काफ़ी स्मार्टली अपना गेम खेला। सबसे पहले तो इन लोगों को पूरा नॉर्थ इंडिया वापस से कैप्चर करना था, तो ऐसा नहीं कि डायरेक्ट अटैक कर दिया गया। सबसे पहले इन्होंने कुछ लॉज को पास कराया। इस इंसर्जेंसी को क्वेल, यानी कि इस इंसर्जेंसी को, इस रिवोल्ट को सप्रेस करने के लिए इन्होंने क्या एक्ट्स पास किए। मई और जून 1857 में इन्होंने एक्ट पास किया कि सबसे पहले तो पूरे नॉर्थ इंडिया में हमारे मार्शल लॉ लगा दिया गया, यानी कि अब कोई कोर्ट और कोई ट्रायल्स एंड ट्रिब्यूलेशंस नहीं, सारी जो पावर है वो किसके हाथ में दे दी गई, मिलिट्री के हाथ में। प्लस ये तक बोल दिया गया कि जितने मिलिट्री ऑफिसर्स हैं और जो ऑर्डिनरी ब्रिटिशर्स हैं उनके हाथ में भी इतनी पावर है कि अगर आपको कोई सस्पेक्ट दिखता है इस रिबेलियन का तो आप डायरेक्टली पनिश कर सकते हो। अब यहाँ पे trials and law and trials कुछ नहीं बचा, मतलब अब ये कुछ नहीं बचा कि आ, कोई कोर्ट है, कोई डिसीजन लिए जाएंगे, नहीं, आपको लग रहा है कि ये सस्पेक्ट है, आप उसको पनिश कर दो।
और रिबेलियन के लिए जो गिल्टी है उसके लिए क्या सज़ा है? सज़ा है मौत, सीधे आप मार भी उनको सकते हो। तो ऐसे इन्होंने लॉज बनाए सबसे पहले तो। फिर इन्होंने ब्रिटेन से आर्मी बुलवाई कि और आर्मी चाहिए यहाँ पे हमें अटैक करने के लिए, और उसके बाद उन्होंने काम किया इस रिवोल्ट को सप्रेस करने का। इन लोगों को भी पता था हमारे सिपाहीज की तरह कि दिल्ली की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, तो दिल्ली को ये काफ़ी जल्दी कैप्चर करना चाहते थे। ब्रिटिशर्स ने टू प्रॉन्ग्ड अटैक चालू किया, यानी कि दो तरफ से अटैक किया, एक नीचे कलकत्ता की तरफ से नॉर्थ इंडिया की तरफ अटैक किया और दूसरा पंजाब की तरफ से। पंजाब अपने आप में शांत जगह था, यहाँ पे अटैक्स नहीं, रिवोल्ट नहीं चल रहा था, लेकिन पंजाब की तरफ से आर्मी भेजी गई दिल्ली को रिकॉन्कर करने के लिए। तो इस मैप में आप देख सकते हो कि दो तरफ से, ऊपर से और नीचे से हमारी ब्रिटिश आर्मी आ रही थी और वहाँ से इन लोगों ने पूरे नॉर्थ इंडिया पे अटैक किया और इसको कैप्चर करने की कोशिश की। जो दिल्ली पे रिकॉन्क्वेस्ट करने का काम चालू हुआ वो बहुत तेज़ी से चालू हुआ जून 1857 के बाद, और सितंबर एंड आते आते इन लोगों ने वापस से दिल्ली को कॉन्क्वर कर लिया था। लेकिन दिल्ली को कैप्चर करना बिल्कुल भी आसान नहीं था। दोनों ही साइड्स में, ब्रिटिशर्स और Rebels दोनों साइड में काफ़ी सारा लॉस हुआ, काफ़ी सारे लोगों की जानें गई। क्योंकि यहाँ पे इतना डिफिकल्ट क्यों हुआ? क्योंकि बहुत सारे नॉर्थ इंडिया से जो हमारे Rebels थे वो दिल्ली की तरफ आ गए थे। इनको पता था कि हमारे कैपिटल को हमें बचाना पड़ेगा, दिल्ली की सिंबॉलिक वैल्यू है, इसलिए यहाँ पे बहुत सारे Rebels थे इन ब्रिटिशर्स से लड़ने के लिए। लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ दिल्ली में मुश्किल था, पूरे गैंगेटिक प्लेन में। वैसे यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, मैंने पढ़ते हुए देखा, आप गैंगेटिक की स्पेलिंग सही लिखना, जी पहले आएगा ई बाद में आएगा। जो पूरा गैंगेटिक प्लेन था, यानी कि हमारा यूपी बिहार का जो पूरा रीजन था, यहाँ पे पूरी जगह पर ब्रिटिशर्स को काफ़ी डिफिकल्टी फेस करनी पड़ी और रिकॉन्क्वेस्ट काफ़ी स्लो हो रहा था। इन लोगों को एक एक विलेज करके अटैक करना पड़ा और धीरे धीरे एरिया को कैप्चर करना पड़ा। पूरे कंट्री साइड के जितने भी लोग थे ये ब्रिटिशर्स की तरफ काफ़ी ज़्यादा हॉस्टाइल थे। जब ब्रिटिशर्स ने ये अपने काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन चालू किए, जब इन्होंने काउंटर अटैक किया इस रिवोल्ट के अगेंस्ट, तब ब्रिटिशर्स को समझ में आया कि एक म्यूटिनी नहीं है, एक रिबेलियन है। यहाँ के बहुत सारे लोग हमारे अगेंस्ट हो चुके हैं, पूरी अपराइजिंग ये कन्वर्ट हो चुकी है। अवध का एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, एक फॉर्सिथ नाम के एक ब्रिटिश ऑफिशियल थे, इन्होंने बताया कि थ्री फोर्थ जो अवध की पॉपुलेशन है ये इस रिबेलियन का पार्ट है और हम लोगों से लड़ रही है। तो ये जो एरिया है हमारा, ये मार्च 1858 में फाइनली बहुत प्रोटेक्टेड फाइट, यानी कि बहुत लंबी फाइट के बाद ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में चला गया। तो जो ब्रिटिशर्स थे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा फोर्सेस यूज़ करी इस पूरे फाइट के लिए। प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश में इन्होंने सिर्फ फाइट के लिए आर्मी यूज़ नहीं करी, बल्कि इन्होंने क्या किया, इन्होंने माइंड गेम्स भी खेले। इन्होंने यहाँ पे देखा कि बिग लैंडलॉर्ड्स और जो छोटे छोटे पेजेंट्स हैं ये सब लोग काफ़ी यूनाइटेड हैं, मिलके हमसे लड़ाई कर रहे हैं, तो चलो इनको ब्रेक करते हैं। इन्होंने क्या बोला, जितने भी लैंडलॉर्ड्स हैं उनको प्रॉमिस किया कि अगर आप इस फाइट को छोड़ते हो और ब्रिटिशर्स का सपोर्ट करते हो तो आपकी जो लैंड होल्डिंग्स हैं वो आपको दे दी जाएगी। तो जो लोग लड़ रहे थे उनकी लैंड होल्डिंग्स छीनी जा रही थी और जो लोग ब्रिटिशर्स की तरफ आ गए अब उनको रिवॉर्ड दिया जा रहा था, उनको लैंड होल्डिंग्स दी जा रही थी। तो ये माइंड गेम्स हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन बहुत सारे लैंड होल्डर्स इन ब्रिटिशर्स के माइंड गेम्स में नहीं आए, उन्होंने ब्रिटिश आर्मी को फाइट किया, बहुत सारे लोगों की फाइट के टाइम डेथ हो गई, बहुत सारे लोगों को भागना पड़ा, नेपाल की तरफ ये लोग भागे जहाँ पे इनकी इलनेस या स्टारवे-, स्टारवेशन से डेथ हो गई। तो अब हमने रिवोल्ट के बारे में पूरी बात कर ली है, अब हम सोर्सेस की बात करते हैं। हम बहुत सारी इमेजेस की यहाँ पे बात कर रहे होंगे। अब हमें पहले ही पता है कि जो Rebels का पीओवी है वो हमें बहुत कम देखने को मिलता है, प्रोक्लेमेशन और नोटिफिकेशन ज़रूर देखने को मिलते हैं, लेकिन रिबेल लीडर्स ज़्यादा नहीं लिख रहे थे। लेकिन हमारी History कहाँ से रिकंस्ट्रक्ट हुई है? मेनली जो ब्रिटिशर्स ने जो लिखा था उसके थ्रू। ब्रिटिशर्स की तरफ से हमें बहुत कुछ देखने को मिलता है। ऑफि-, official accounts are in abound, यानी कि बहुत ह्यूज नंबर में ऑफिशियल अकाउंट्स हमें देखने को मिल जाते हैं। तो इनमें क्या क्या है ये हम देख लेते हैं। सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटर्स और मिलिट्री मैन जो letters, diaries, autobiographies, official histories लिख रहे थे ये। इसके अलावा हमें ब्रिटिश का माइंडसेट क्या, क्या था इस रिवोल्ट की तरफ, हमारे Rebels की तरफ, वो हमें मेमोज, नोट्स, असेसमेंट जो कर रहे थे लोग सिचुएशन की, जो रिपोर्ट्स लिख रहे थे, उनमें, उनमें भी देखने को मिल जाता है। इन सब रिकॉर्ड्स को हमने म्यूटनी रिकॉर्ड नाम से वॉल्यूम्स में सिक्योर करके रखा हुआ है। अभी जो इतने सारे डॉक्यूमेंट्स हमें मिल रहे हैं, इतने सारे रिकॉर्ड्स मिल रहे हैं, इससे हमें क्या पता चलता है, ये ब्रिटिशर्स डरे हुए थे, एंजियस थे, और ये लोग भी काफ़ी सीरियसली अब सिचुएशन को ले रहे थे, और इनका क्या परसेप्शन था Rebels की तरफ ये भी हमें देखने को मिल जाता है। बहुत सारी इन रिवॉल्ट की जो स्टोरीज हैं ये हमें ब्रिटिश न्यूज़पेपर्स और मैगजीन में भी देखने को मिलती है। इन गोरी डिटेल, ये आप तो हम आगे भी एक बार देखोगे, यानी कि वायलेंस को, ब्रुटैलिटी को काफ़ी ज़्यादा दिखा रहे थे ये लोग अपनी इमेजेस में और काफ़ी सारे टेक्स्ट में, ये हमें देखने को मिलता है। और जब ये लोग वायलेंस को दिखाते थे कितना ज़्यादा ब्रूटल है हमारे इंडिया के जो Rebels हैं वो, तो ब्रिटेन में जो लोग थे उनके दिमाग में क्या आता था कि हमें बदला चाहिए, हमें रिवेंज चाहिए और रेट्रीब्यूशन, यानी कि ये जो क्राइम्स ये लोग इंडियन लोग कर रहे हैं इसको पनिश किया जाए। ये डिमांड्स हमें देखने को मिलती थी ब्रिटेन के जो रीडर्स थे उनकी तरफ से। अब हम यहाँ पे देखेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स को, जो कि होंगी हमारी इमेजेस, चाहे वो ब्रिटेन की हो चाहे वो इंडिया की हो। Paintings, pencil drawings, etchings, posters, cartoons, बाजार प्रिंट्स, बहुत सारी चीज़ें बनाई जा रही थी जिसके बारे में हम बात करेंगे। ये जो ब्रिटिश पिक्चर्स हैं इनमें हमें बहुत सारी वैरायटी देखने को मिलती है, कुछ अलग इमोशंस इवोक करती हैं, कोई अलग रिएक्शन इवोक करती है, उन्हीं की हम यहाँ पे एक एक करके बात करेंगे। हर एक टॉपिक में हम एक टाइप की इमेज की बात कर रहे होंगे। ये वाला जो टॉपिक है उसमें हम देखते हैं ऐसी एक इमेज जिसमें ब्रिटिश जो हीरोज हैं उनको कमेमोरेट किया जा रहा है, यानी कि जो हीरोइज्म है उसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। इसका एक बहुत अच्छा और बहुत इंपॉर्टेंट एक इमेज है रिलीफ ऑफ लखनऊ। ये जो पूरा डिस्क्रिप्शन है आपको याद रखना पड़ेगा, इससे कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं। इसको पेंट किया था थॉमस जोन्स बार्कर ने 1859 में, यानी कि दो साल बाद हमारे रिवोल्ट के। पहले हम पूरा बैकग्राउंड देख लेते हैं कि किस क्या बैकग्राउंड था इस इमेज के पीछे, और फिर हम इमेज को देखेंगे और उसका डिस्क्रिप्शन देखेंगे।
लखनऊ में क्या हुआ, हमारे जो Rebels थे उस, उन्होंने लखनऊ को पूरा घेर लिया था। यहाँ पे हेनरी लॉरेंस जो कि लखनऊ के कमिश्नर थे, इन्होंने पूरी क्रिश्चियन पॉपुलेशन को कलेक्ट किया और रिफ्यूज के लिए लेके चले गए एक रेसिडेंसी में जो कि फोर्टिफाइड थी। अब लॉरेंस की तो कुछ टाइम बाद डेथ हो गई, लेकिन यहाँ पे कॉलोनल English थे जिनकी कमांड में इस रेसिडेंसी को अभी प्रोटेक्ट किया जा रहा था। इनकी कमांड में जितने भी ब्रिटिश आर्मी थी वो फाइट कर रही थी इन लोगों को बचाने के लिए। ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर में जेम्स ऑट्रम और हेनरी हेवलॉक आते हैं। ये लोग हमारे Rebels पर अटैक कर देते हैं और Rebels को अटैक करते हुए यहाँ पे हमारा जो ब्रिटिश गैरिसन है यानी कि जो ब्रिटिश ट्रूप है उसको ज्वाइन कर लेते हैं। फिर ट्वेंटी डेज बाद कॉलिन कैम्पबल आते हैं और कॉलिन कैम्पबल कौन थे? अभी के हमारे न्यूली अपॉइंटेड ब्रिटिश के commander of British forces in India. ये अपनी पूरी फोर्सेस लेके आते हैं और इन लोगों को रेस्क्यू कर लेते हैं, इस ब्रिटिश गैरिसन को बचा लेते हैं। तो इसको, इस स्टोरी को किस तरीके से देखा जाता है, एक स्टोरी ऑफ सर्वाइवल, कैसे इन ब्रिटिशर्स ने सर्वाइव किया हमारे रेबल फोर्सेस को और कैसे एट the end British जो पावर थी वो जीत गई। अब आप देखो इस इमेज को, यहाँ पे सेंटर में आपको हमारे तीन हीरो देखने को मिल रहे हैं। कौन? कैम्बेल, ऑट्रम और हेवलॉक, जो कि इन हीरो थे इस स्टोरी के पूरे। जो हमें हैंड जेस्चर देखने को मिल रहा है इस इमेज में लोगों के, वो हैंड जेस्चर क्या कर रहे हैं, सेंटर की तरफ पॉइंट कर रहे हैं, ताकि अगर आप इस इमेज को देखो तो आपका सबसे पहले अटेंशन किधर आए, सेंटर की तरफ। प्लस आपको ये जो बीच का रीजन है किस तरीके से देखने को मिला, थोड़ा वेल लिट है ताकि इस पे आपका अच्छे से अटेंशन हो। जो फोरग्राउंड है ये थोड़ा सा यहाँ पे शेडोज देखने को मिल रही है ताकि यहाँ पे ज़्यादा अटेंशन ना जाए। बैकग्राउंड में आपको देखने को मिल रहा है कि जो रेसिडेंसी है वो टूटी फूटी पड़ी हुई है। प्लस आपको फोरग्राउंड में मरे हुए लोग और इंजर्ड लोग देखने को मिल रहे हैं, जिससे समझ में आता है कि यहाँ पे कितना ज़्यादा अटैक हुआ था, कितनी ब्रूटल फाइटिंग यहाँ पे की गई थी। प्लस आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे इस इमेज में कि हॉर्सेस वगैरह खड़े हुए हैं, जो कि अब क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि ब्रिटिश पावर अब जीत चुकी है और ब्रिटिश पावर और कंट्रोल वापस से रीस्टेब्लिश हो चुका है। तो ये पूरी एक इमेज थी। इस इमेज को देख के जो ब्रिटिशर्स के दिमाग में पिक्चर, पिक्चर क्रिएट हो रही थी, एक रीअश्योरेंस मिल रहा था कि जो ट्रबल का टाइम था वो अब खत्म हो चुका है, रेबेलियन खत्म हो चुका है और ब्रिटिशर्स अब जीत चुके हैं। तो ये जो पूरा डिस्क्रिप्शन था ये आपको याद रखना पड़ेगा। जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी रिपोर्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, ये शेप करती हैं कि पब्लिक इमेजिनेशन क्या होगी, क्या फीलिंग्स और एटीट्यूड्स पब्लिक में फैलेगा। और अब ये लोग क्या कर रहे थे, अपने ब्रिटिश न्यूज़पेपर्स वगैरह में विमेन और चिल्ड्रन की सफरिंग्स दिखा रहे थे कि कैसे जो इंडियन Rebels हैं ये इन लोगों पे वायलेंस, वायलेंट अटैक्स कर रहे हैं। तो जो ब्रिटिश पब्लिक थी वो रिवेंज मांग रही थी, रेट्रीब्यूशन मांग रही थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट से बोल रही थी कि आप प्रोटेक्ट करो इन लोगों का ऑनर, जो विमेन है उनको बचाओ, जो बच्चे हैं उनको बचाओ। और आर्टिस्ट क्या कर रहे थे, इसी चीज़ को, इनका जो विमेन और चिल्ड्रन का ट्रॉमा और सफरिंग है उसको विजुअली रिप्रेजेंट करने का काम कर रहे थे। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इन मेमोरियम, जिसको पेंट किया था जोसेफ नियोल पैटन ने। इन्होंने भी दो साल बाद 1859 में इसको पेंट किया था। यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं कि English जो विमेन है और बच्चे हैं एक हडल बना के एक, एक सर्कल में घेरा बना के बैठ गए।
शक्ल से ही दिख रहा है कि काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं और लग रहा है कि बस वेट कर रहे हैं कभी भी जो इनेविटेबल है वो हो जाएगा, कभी भी आके इंडियंस डिसऑनर करेंगे, वायलेंस करेंगे और इन लोगों को मार डालेंगे। तो यहाँ पे हमें गोली वायलेंस देखने को नहीं मिलता, यानी कि यहाँ पे वायलेंस नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन वायलेंस को सजेस्ट किया जा रहा है, देखने वाली की इमेजिनेशन पे छोड़ा जा रहा है। अगर आप भी इस इमेज को देखोगे तो आपको तो यही लगेगा ना कि जो विमेन है कितने ज़्यादा सफरिंग में, कितने ज़्यादा ट्रॉमा में है, कभी भी इनके साथ कुछ बुरा होने वाला है। और घटिया लोग कौन है? हमारे इंडियंस। तो हमारे जो इंडियन Rebels थे उनको एज डीमनाइज किया जाता था, उनको वायलेंट और ब्रूटिश दिखाया जाता था कि बहुत घटिया ये लोग हैं। यहाँ पे कोई भी इंडियन नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन बैकग्राउंड में आपको देखने को मिल रहा है कि जो ब्रिटिश आर्मी है वो आ रही है और इन लोगों को बचाने आ रही है। तो ब्रिटिशर्स को सेवियर दिखाया जा रहा था। तो ऐसी इमेजेस का भी काफ़ी पावरफुल इंपैक्ट होता था। उसके बाद फिर अगली इमेज हमें जो देखने को मिलती है जस्ट ऑपोजिट है। यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि एक विमेन अपने ऑनर के लिए फाइट कर रही है और अकेली ही हमारे इंडियन Rebels को मार रही है। तो जस्ट एक ऑपोजिट पेंटिंग जहाँ पे एक विमेन को अलग ही लाइट में दिखाया गया है। तो यहाँ पे यह है फिगर मिस व्हीलर का। जो मिस व्हीलर है ये इन पे अटैक हो रहा है, Rebels अटैक कर रहे हैं और ये सिंगल हैंडेडली खुद को डिफेंड कर रही हैं, अपना ऑनर बचा रही हैं, बीच में खड़ी है ये इमेज के। यहाँ पे क्या हो रहा है, फोर बर्ली मेल्स यानी कि चार हट्टे कट्टे मेल्स एक विमेन पे अटैक कर रहे हैं, Rebels को डिमोनाइज किया जा रहा है। ये जो Rebels हैं स्वॉर्ड्स और गन्स लेके आए हैं और एक विमेन पे अटैक कर रहे हैं और विमेन अकेली ही स्ट्रगल कर रही है अपना ऑनर और अपना लाइफ बचाने के लिए। लेकिन सिर्फ इतना मीनिंग नहीं है, यहाँ पे रिलीजियस कनोटेशन भी हमें देखने को मिलता है। यानी कि यहाँ पे हमें सिर्फ ये नहीं दिखाया जा रहा है कि एक विमेन वर्सेस इंडियन हो रहा है, बल्कि यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि क्रिश्चियनिटी को ये प्रोटेक्ट कर रही है, क्योंकि यहाँ पे नीचे एक बुक पड़ी है जो कि है बाइबल। तो यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि एक विमेन क्रिश्चियनिटी को बचाने के लिए इंडियन लोगों से लड़ रही है। फिर और भी हमें इमेजेस देखने को मिलती हैं, वेंजियंस यानी कि वही जो क्रिमिनल्स हैं उनको पनिश किया जाए। तो अब एंगर और शॉक फैल रहा था ब्रिटेन में, तो एंगर के बाद जो रेट्रीब्यूशन है उसकी डिमांड्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही थी और विजुअल रिप्रेजेंटेशन में हमें यही देखने को मिल जाता है। अब बोला जा रहा था कि अगर आप वायलेंट रिप्रेशन करते हो, आप वायलेंट वेंजेंस सीक करते हो, तो उसमें कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि वो लोग क्रिमिनल्स हैं, जो इंडियंस हैं वो घटिया हैं, इसलिए अगर आप उनको मार डालते हो तो ये जस्टिस ही है, कुछ गलत एक्शन नहीं है। तो जस्टिस सीक करने की बात अब की जा रही थी और ब्रिटिश ऑनर को बचाने के लिए बात की जा रही थी। ये बोला जा रहा था कि अब ब्रिटिशर्स को अपनी पावर दिखाना चाहिए, ब्रिटिशर्स को अपनी इनविंसिबिलिटी दिखाना चाहिए। तो इसके लिए भी इमेजेस हमें देखने को मिल जाती हैं। ये लेफ्ट में आप ऐसी एक इमेज देख सकते हो। यहाँ पे भी वही हो रहा है, एक विमेन है जो फाइट कर रही है हमारे इंडियन जो Rebels हैं, सिपाहीज हैं, उन लोगों के साथ। लेकिन ये एक एलिगोरिक फिगर है, ये सिर्फ एक विमेन को रिप्रेजेंट नहीं कर रही है, बल्कि ये रिप्रेजेंट कर रही है अ फिगर ऑफ जस्टिस। इनके एक हाथ में तलवार है, दूसरे हाथ में एक शील्ड, जिसमें आपको जस्टिस का सिंबल भी देखने को मिल जा रहा है एक तरीके से। तो एक एलिगोरिक फिगर है, एक सिंबल, सिंबॉलिक फिगर है। और यहाँ पे हमें और भी कुछ एलिमेंट्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर आप साइड में देखो तो इंडियन विमेन और इंडियन बच्चे हैं, ये डर के खड़े हुए हैं। यहाँ पे अगर हम फीमेल फिगर की बात करें तो उनके चेहरे पे हमें रेज देखने को मिल रहा है और रिवेंज का डिजायर देखने को मिल रहा है। उनका पॉस्चर काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव है, वो अपने पैरों से इंडियन सिपाहीज को कुचल रही हैं और जैसे कि मैंने बोला इंडियन वुमेन और चिल्ड्रन को कावर विथ फियर, यानी कि डर के मारे ऐसे क्राउच कर रहे हैं, डर के मारे झुक रहे हैं। तो इस तरीके की बहुत सारे फिगर्स, बहुत सारे इमेजेस जो ब्रिटिश प्रेस था उसमें दिखाए जाते थे। तो बहुत सारे ऐसे कार्टून्स वगैरह हमें देखने को मिल जाते हैं जहाँ पे रिप्रेशन सीख करने की बात हो रही थी। वैसे ये टर्म जस्टिस और पंच याद रखना, ये वहाँ के हमारे इंग्लैंड के मैगजीन्स थे। फिर इस इमेज में भी आप देख सकते हो कि ब्रिटिश लायन बंगाल टाइगर पे अटैक कर रहा है। अगेन वही चीज़, वेंजेंस सीख करने की बात हो रही है। अब ये जो हम बात कर रहे हैं वेंजेंस और रेट्रीब्यूशन की, इसको और भी तरीके से दिखाया जा रहा होता था और बहुत ब्रूटल तरीके से दिखाया जा रहा था। जो एग्जीक्यूशन होता था, यानी कि जो डेथ सेंटेंस दिया जाता था, पनिश किया जाता था, डेथ दी जाती थी लोगों को, इसको भी बहुत ब्रूटली किया जाने लगा। अब इन लोगों को गन से मारा जा रहा है या फिर गैलोज में हैंग किया जा रहा है। गैलोज यानी कि ऐसे वुडन फिगर जिनमें फांसी चढ़ा दी जा रही है। ये क्यों कर रहे हैं? नॉर्मली ऐसा नहीं किया जाता, नॉर्मली डेथ, डेथ सेंटेंस ऐसे नहीं देते, लेकिन ये क्या चाहते हैं कि अगर पब्लिकली हम ऐसे मारेंगे, गन शॉट करेंगे, तो जो आंसर, जो मैसेज जाएगा सामने वो ये जाएगा कि ब्रिटिश पावर कितना ज़्यादा खतरनाक है और ब्रिटिश पावर के अगेंस्ट आप कुछ करोगे तो आपके साथ क्या किया जाएगा। ये गैलोज में आपको म्यूटिनियर्स को चढ़ाया जा रहा है फांसी पे, तो ये देखने को मिल रहा है। तो ब्रिटिशर्स क्या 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 नहीं कर रहे थे अपनी पावर को यहाँ पे दिखाने के लिए, बल्कि बैकग्राउंड हमने पढ़ ही लिया कि ब्रिटिशर्स खुद ने कितना गलत काम यहाँ पे किए हुए हैं। फिर अगर अपन बात करें, कोई भी अगर क्लेमेंसी यानी कि कोई भी अगर दिखाता था, थोड़ी लीनियंसी दिखाता था या फिर मर्सी दिखाता था, तो उसको ब्रिटिश प्रेस में काफ़ी ज़्यादा रेडिक्यूल किया जाता था, क्योंकि हवाओं में था वेंजियंस। तो इसका हमें एक एग्जाम्पल देखने को मिलता है कि एक जनरल, गवर्नर जनरल कैनिंग ने बोला कि हमें थोड़ा लीनियंसी दिखाना चाहिए, हमें थोड़ी मर्सी, मर्सी दिखाना चाहिए ताकि हमें जो इंडियन सिपाहीज है उनकी लॉयल्टी वापस से मिल जाए। तो इसको ब्रिटिश प्रेस में काफ़ी ज़्यादा मॉक किया गया था। इसके कार्टून आपको देखने को मिल जाएगा पंच का। पंच जो हमारा ब्रिटिश जनरल है, ये कॉमिक सटायर का जनरल है, जहाँ पे ये फिगर हमें देखने को मिल जाता है। कैनिंग को एज अ फादर फिगर दिखाया जा रहा है कि कितनी चिंता कर रहे हैं एक इंडियन सिपाही की। जो इंडियन सिपाही है उसके सर पे हाथ रखे हुए हैं और सिपाही को कैसे रिप्रेजेंट किया गया है कि उसके एक हाथ में, अ, स्वॉर्ड है जो कि अनशेथेड यानी कि जो कि कवर से बाहर निकली हुई है अभी भी, और दूसरे हाथ में है डैगर, और दोनों से ही खून बह रहा है, यानी कि इन्होंने अभी, अ, ब्रिटिशर्स को अटैक किया है। तो दिखा रहे हैं कि कैनिंग कैसे इन लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। तो अगर आप क्लेमेंसी दिखाते हो तो आपको रेडिक्यूल किया जाता है। इसका एक एग्जाम्पल था ये वाली इमेज, इसका नाम भी आप याद रखिएगा। और ऐसी हमें बहुत सारी इमेज देखने को ब्रिटिश साइड से मिल जाती हैं। अब हम बात करते हैं हमारे इंडियन साइड की। ट्वेंटीथ सेंचुरी में जब हमारे नेशनल मूवमेंट हुए तब भी इस नाइनटीन्थ सेंचुरी के 1857 के रिवोल्ट से इंस्पिरेशन लिए गए थे।
इसको इस तरीके से देखा जा रहा था कि नेशनल इमेजिनेशन इससे क्रिएट की जा रही थी, नेशनलिस्ट फीलिंग्स एवोक की जा रही थी इस रिवॉल्ट के थ्रू। इसको as first war of independence celebrate किया जा रहा था, जहाँ पे पहली बार हमारे इंडिया के सारे सेक्शंस, सारे अलग-अलग कास्ट और क्रीड के लोग कलेक्ट हुए और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, इंपीरियल पावर के अगेंस्ट फाइट कर रहे थे। और 1857 की जो मेमोरी है उसको प्रिजर्व करने में आर्ट और लिटरेचर ने भी काफ़ी हेल्प किया, History ने भी काफ़ी हेल्प की है। लीडर्स थे इस वॉर के, उनको हम एज हीरोइक फिगर से रिप्रेजेंट करते हैं जो हमारी कंट्री को बैटल में लीड कर रहे थे। ये वो लोग थे जिन्होंने एक सेंस ऑफ एंगर, एक राइटियस एंगर क्रिएट किया लोगों के दिमाग में इंपीरियल ऑपरेसिव रूल के अगेंस्ट। हीरोइक पोएम्स हमें देखने को मिल जाती है हमारी करेजियस क्वीन के लिए, जिनके एक हाथ में तलवार है, दूसरे हाथ में घोड़े की रस्सी, जो कि अपने मदरलैंड के लिए ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट फाइट कर रही हैं। झांसी की रानी को एक मस्कुलिन, एक मर्दाना फिगर की तरह दिखाया जाता है, जो एनिमी को चेस कर रही है, ब्रिटिश सोल्जर्स को मार रही हैं और काफ़ी वेलिएंटली फाइट कर रही हैं अपनी मदरलैंड के लिए। हमारे यहाँ के जितने भी बच्चे हैं, हम सबने हम सबने सुभद्रा कुमारी चौहान की ये लाइन ज़रूर सुनी है, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। जब भी हम झांसी वाली रानी को दिखाते हैं पोस्टर्स वगैरह में, तो हम प्रेजेंट करते हैं कि घोड़े के ऊपर बैठी हुई है, तलवार लेके, एक हाथ में घोड़े की रस्सी है और लड़ रही है अपने मदरलैंड की तरह। एक मस्कुलिन फिगर की तरह दिखाते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये फिगर है हमारे इंडिया में। तो इस तरीके की पोएम्स हमारे यहाँ पे देखने को हमें मिल जाती हैं कि हमारी जो हीरो है वो लड़ रही हैं इनजस्टिस और एलियन रूल के अगेंस्ट। तो ये जो इमेजेस है ना, इनके पीछे आपको एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, कौन इसे बना रहा है, जो इसे इस इमेज को पेंट कर रहा है उसके दिमाग में क्या है, वो किस तरीके से इन सब चीज़ों को देख रहा है और किस ऑडियंस के लिए वो कन्वे करना चाहता है, क्या वो मैसेज वो दिखाना चाहता है। जो पेंटिंग्स हैं, जो कार्टून्स हैं, ये पब्लिक सेंसिबिलिटीज़ को, पब्लिक ओपिनियन को काफ़ी ज़्यादा शेप करती हैं। इनको पब्लिक किस तरीके से देख रही है, पब्लिक इनको अप्रिशिएट कर रही है या फिर क्रिटिसाइज़ कर रही है, इनके कॉपीज़ खरीद रही है या फिर इनके रिप्रोडक्शंस को खरीद रही है अपने घर में लगाने के लिए। तो ये भी दिखाता है कि किस तरीके से जनता परसीव कर रही है इन इमेजेस वगैरह को। जैसे कि हमारे यहाँ हमारे जो नेशनल हीरोज़ हैं, इनकी इमेजेस वगैरह हम अपने घरों में लगाते हैं या फिर इनकी तारीफ़ वगैरह हम कर रहे होते हैं। तो ये इमेजेस सिर्फ इमोशंस को रिफ्लेक्ट नहीं करती, सिर्फ उस टाइम का जो फीलिंग था उसको रिफ्लेक्ट नहीं करती, बल्कि ये जो इमेजेस थी ये काफ़ी हद में सेंसिबिलिटीज़ को शेप करती है, लोग कैसा सोच रहे हैं उसको शेप करती हैं। फॉर एग्जांपल ब्रिटेन में जो इमेजेस सर्कुलेट हो रही थी उनसे क्या हो रहा था, लोग डिमांड कर रहे थे कि रिप्रेशन की, लोग डिमांड कर रहे थे कि जो वेंजियंस है वो काफ़ी ज़्यादा ब्रूटल होना चाहिए। ऑन द अदर एंड हमारे यहाँ पे जो नेशनलिस्ट इमेजेस देखने को मिलती हैं इस रिवॉल्ट की, उसने काफ़ी ज़्यादा नेशनलिस्ट इमेजिनेशन क्रिएट करी, एक नेशनलिस्ट फीलिंग क्रिएट करी। तो यही था इस पूरे चैप्टर का। होपफुली आपको चैप्टर अच्छा लगा हो। Bye bye, signing off Dev Tahanguriya। और, और, और एक सेकंड, FASNA PAKKA HAI वीडियो इस चैप्टर की आ चुकी है, वो देख लेना, वो और देख लोगे ये चैप्टर आपका पूरा खत्म, बोर्ड में आप हंड्रेड परसेंट इस चैप्टर से स्कोर कर रहे होगे।